नमस्कार दोस्तों, स्वागत है AGRIMENTORS CHANDIGARH के डिजिटल प्लेटफॉर्म। और आज हम डिस्कस जिसको करने वाले हैं वो है ASRB NET 2023 Soil Science का पेपर। उस पेपर में बेसिकली कुछ बेसिक क्वेश्चन से लेके अल्ट्रा लेवल बहुत हार्ड क्वेश्चंस भी पूछे गए थे। तो आपको हम एग्जाम ओरिएंटेड जो आपके क्वेश्चंस आते हैं उसे फैमिलियर कराने के लिए सीरीज लेके आए। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मैसेज कॉल्स आ रहे थे कि सर ASRB NET का पेपर डिस्कस करो। ASRB NET का पेपर डिस्कस करने के बाद जो कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इन डिटेल, क्या-क्या उसमें क्वेश्चंस, अ, कितनी डेप्थ होती है, वो सब आज हम कवर करने वाले हैं। और उसके साथ आपको एक ब्रीफ मिल जाएगा कि आपको ASRB NET की प्रिपरेशन कैसे करनी है। स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ बेसिक्स बता दें। हम एक कोर्स चला रहे हैं जिसका नाम है I C R S R F और नेट, जिसके अंदर हम लाइव प्लस रिकॉर्डिंग लेक्चर्स देते हैं और टारगेट बेस्ड आपको प्रैक्टिस टेस्ट मिलते हैं, वन ऑन वन मेंटरशिप मिलती है। और इस कोर्स की प्राइस अभी ऑफर में चल रही है, तो you can register it by this given numbers और either you can directly go on the website और on the app to purchase this course. चलिए शुरू करते हैं अपना जो पेपर्स हैं उसके साथ। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है silica sesquioxide ratio of tropical soil. देखो आपके साथ जो भी क्वेश्चन आए हैं उसका अपन कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करेंगे, आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आए यही हमारी इच्छा या यही हमारी कोशिश रहेगी। तो जो आपका ये क्वेश्चन है silica sesquioxide ratio of tropical soil, अब हम जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस मर्जी पूछे जाएं, लेट से उसका आ, कुछ भी घुमा के कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप उसको आंसर कर पाओगे at the end of the lecture. तो देखो पहला क्वेश्चन था silica sesquioxide ratio of tropical soil. अब ट्रॉपिकल सॉइल मतलब जहां ह्यूमिड कंडीशंस हैं। ट्रॉपिकल सॉइल्स में मेनली जो सॉइल डोमिनेट करती है, जो सॉइल क्ले मिनरल डोमिनेट करता है, वो होता है केओलिनाइट। यहां से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब इसका सिलिका सेस्क्यूऑक्साइड रेशियो ये है क्या? देखो सिलिका मतलब जो सिलिकॉन कंटेंट है उसमें, अपॉन सेस्क्यूऑक्साइड मतलब आयरन और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स जिसका फॉर्मूला होता है आर टू ओ थ्री। ठीक है, अब देखो जैसे जैसे कोई सॉइल है, लेट से ये इनिशियल स्टेज है कोई सॉइल की और ये वेदरिंग हुई है सॉइल की और ये लास्ट सॉइल है जहां बहुत ज्यादा वेदरिंग हो चुकी है। जैसे जैसे वेदरिंग होती है वैसे वैसे आयरन और एल्यूमिनियम कंपाउंड्स इंक्रीज होते हैं और सिलिका डिक्रीज होता है। That is why जैसे जैसे ट्रॉपिकल सॉइल में क्या होता है सबसे ज्यादा वेदरिंग होती है क्योंकि वहां ह्यूमिड और हॉट कंडीशंस है, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो आपका सिलिका सेस्क्यूऑक्साइड रेशियो है वो ये अपना डिनोमिनेटर इंक्रीज होगा तो सबसे जो लीस्ट रेशियो होगा वो होगा silica sesquioxide ratio tropical soil में। तो इसका सही आंसर था लेस देन टू। I hope कि आपको अगर पूछा जाए तो आप इसमें गलती नहीं करोगे और सिलिका सेस्क्यूऑक्साइड रेशियो का जो कॉन्सेप्ट है वो भी आप समझ पाए होंगे। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि टू और थ्री किसमें होता है, ये अगर आपसे रेड सॉइल में भी पूछा जाए या केओलिनाइट का पूछा जाए तो आपको ये बताना है लेस देन टू, टू और थ्री उससे जो लेस वेदर्ड सॉइल है उनका होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। Which of the following is not an endopedon. देखो अपन ने जब सॉइल ऑर्डर्स पढ़े थे तो उसमें एपीपेडॉन्स और एंडोपेडॉन्स पढ़े थे। एपीपेडॉन्स नाइन और एंडोपेडॉन्स नाइनटीन, उनको कंफ्यूज करने के लिए कि कौन सा एपीपेडॉन है और कौन सा एंडोपेडॉन है, उन सबको एक साथ दिया जाता है और बताया, पूछा जाता है कि इसमें से बताओ कि कौन सा एंडोपेडॉन नहीं है। That means कोई ना कोई एक तो एपीपेडॉन है। अब जो एपीपेडॉन है उसको अपने को आइडेंटिफाई करना है। पहला देखते हैं स्पोडिक, नहीं ये स्पोडिक तो एंडोपेडॉन है। हिस्टिक, हिस्टिक एक एपीपेडॉन है। तो ये एक अगर आपसे यहाँ एडो, एंडोपेडॉन और एपीपेडॉन नहीं पूछा जाए, डायरेक्ट अगर ये भी पूछा जाए pick the odd one out, तो भी आप क्या बोलोगे, histic is odd one because all the three are endopedons. Clear? इसके साथ साथ मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करूँगा, जैसे जैसे आप इस टेस्ट सीरीज को या जो डिटेल Explanation है उसको अगर आप देख पा रहे हो तो उसके साथ साथ आप अपना भी इवेल्युएशन करें साथ में कि आपको इनमें से कितना आता है, आप कितना सॉल्व कर पा रहे हो, because यहाँ बहुत बेसिक से लेके अच्छे क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। आप अपनी नेक्स्ट एग्जाम जो देने जाओगे उससे पहले एक बार अपने आप को श्योर हो जाओ कि आपको कितना आता है या आपकी तैयारी कितनी है। ठीक है, इसके साथ साथ आप अपने आप का इवेल्युएशन करें कि हाँ मेरे को ये आता है नहीं आता, और at the end of the slide आपको कैलकुलेट करके देखना है क्या मैं क्वालिफाई कर सकता हूं या नहीं कर सकता। ठीक है, नेक्स्ट मूव करते हैं। रिसेंटली डेवलप्ड सॉइल ऑर्डर है विद नो सॉइल होराइजन। ऐसा कौन सा सॉइल सॉइल ऑर्डर है जिसका कोई भी अभी तक कोई होराइजन डेवलप नहीं हुआ है और वो रिसेंटली डेवलप्ड है? तो आपको यहाँ रिसेंटली डेवलप्ड जब भी आता है तो आपको सबको पता है कि वो एंटी सोल की बात करता है। Antisol basically recently developed horizon है जिसमें अभी तक नो होराइजन्स डेवलपमेंट हुआ है, नो होराइजन्स। इसके बाद में यहां से अगर ये क्वेश्चन आए, आपको ये क्वेश्चन आए कि इंडिया में सबसे ज्यादा डोमिनेंट सॉइल ऑर्डर कौन सा है, तो इंडिया में सबसे ज्यादा डोमिनेंट है इंसेप्टिसोल। अगर वर्ल्ड लेवल पे सबसे ज्यादा डोमिनेंट सॉइल ऑर्डर पूछा जाए तो वो फिर से एंटीसोल, ये वर्ल्ड लेवल पे है।
हिस्टोसोल से क्वेश्चन आता है कि ऑर्गेनिक मैटर का कौन सा ऑर्गेनिक मैटर जिसमें सबसे ज्यादा होता है वो कौन सा सॉइल ऑर्डर है। और एल्फीसोल, एल्फीसोल से क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें 35% से ज्यादा बेस सेचुरेशन होता है उसको हम एल्फीसोल कहते हैं। यहां से यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं इन चारों ऑर्डर से, तो मेक श्योर कि आप यहां से कोई गलती आने वाले एग्जाम्स में ना करें। ऑल राइट, नेक्स्ट मूव करते हैं स्केल ऑफ कैडेस्ट्रल मैप। जब अपन सॉइल सर्वे एंड मैपिंग पढ़ते हैं by fundamental of Indian Society of Soil Science या कोई और बुक से, लेट से जे सेगल से, तो आपको एक चीज यहां से दो टाइप ऑफ मैप आप जनरली देखते हैं। एक होता है कैडेस्ट्रल मैप, एक होता है टोपोग्राफिकल मैप। कैडेस्ट्रल मैप वो होता है जिससे आप फील्ड बाउंड्रीज देख पाते हो, एक एरिया की डिटेल्ड व्यूइंग देख पाते हो जिसमें फील्ड बाउंड्रीज, रेवेन्यू नंबर, खसरा खतौनी नंबर आप देख पाते हो। तो उस जो कैडेस्ट्रल मैप है उसकी स्केल पूछी गई है, तो इसकी स्केल होती है, आपको पता है ये डिटेल्ड मैपिंग है, तो इसकी स्केल होती है one ratio five thousand to eight thousand. ठीक है, ये जो तीनों स्केल्स हैं, ये तीनों स्केल्स हैं टोपोग्राफिकल मैप की। टोपोग्राफिकल मैप एक बड़े स्केल का मैप होता है जिसकी जो डिटेलिंग है वो कम होती है। अब आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कैडेस्ट्रल मैप आप कहां से ले सकते हो, तो आपको बताना है ये हम तहसीलदार से ले सकते हैं, जो ब्लॉक ऑफिस होती है वहां से हम कैडेस्ट्रल मैप ले सकते हैं। और टोपोग्राफिकल मैप आपको कहां से मिलेगा? टोपोग्राफिकल मैप आपको मिलेगा देहरादून से, because soil survey organisation. All right, फिर बात करते हैं next question, primary colours for spectrum band. Remote sensing में जो स्पेक्ट्रल कलर्स होते हैं उसमें तीन मेजर प्राइमरी कलर्स होते हैं, उसके अलावा जो कलर्स होते हैं वो उन्हीं तीनों की मिक्सचर से बने हुए होते हैं। क्या वो option one red green and blue है? क्या वो red green sorry red yellow green है? क्या वो रेड व्हाइट ब्लैक है? या वो येलो रेड ब्लैक है? इसका आंसर बहुत इजी है, इसका आंसर होगा रेड ग्रीन और ब्लू। ट्रैफिक लाइट की वजह से ये मत कर देना आप लोग कि रेड येलो और ग्रीन, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। रेड ग्रीन और ब्लू प्राइमरी कलर्स होते हैं, उसके अलावा जो कलर्स हैं वो प्राइमरी कलर्स नहीं होते हैं। फिर बात करते हैं फुल फॉर्म ऑफ जीपीएस। देखो दिखने में तो बहुत आसान क्वेश्चन लग रहा है जीपीएस, लेकिन एग्जाम प्रेशर जब आप उस डेस्क पे बैठे होते हो तो ऐसे क्वेश्चंस भी गलत करके आते हो। बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस है जिन्होंने ASRB_NET दिया और बहुत सिंपल लेवल के क्वेश्चंस गलत करके आते हैं। तो उसको कैसे काउंटर करोगे आप? उसको काउंटर करोगे अच्छे प्रैक्टिस से, कि जब भी आप एग्जाम या जब भी आप अपना मॉक टेस्ट देने बैठे, प्रैक्टिस टेस्ट देने बैठे, तो उसी माइंडसेट के साथ बैठे कि आपको, आप एग्जाम दे रहे हो, और उस वो जब तक करे, करते जाओगे तब आपसे गलतियां, गलतियां करने की उम्मीद कम रहेगी। फुल फॉर्म ऑफ जीपीएस वापस आते हैं। जीपीएस का क्या ग्लोबल पोजीशन सिस्टम है? नहीं, पोजीशन सिस्टम तो नहीं है। जनरल पोजीशनिंग सिस्टम है? नहीं, जनरल तो बिल्कुल नहीं है।
ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, हाँ ये सही आंसर है, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम इसका सही आंसर है। अगर आपको पूछा जाए जीआईएस की फुल फॉर्म क्या है तो क्या बोलोगे? ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम या ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, वहां पे भी बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो हमेशा याद रखें ये ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, ज्योग्राफिकल नहीं है। कुछ कुछ जो आपके कॉम्पिटिटिव जो नोट्स आते हैं ना उनमें हो सकता है ज्योग्राफिकल हो, बट इसकी एग्जैक्ट सही फॉर्म है ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, गलती नहीं करोगे आप लोग, ठीक है। फिर बात करते हैं complete the Jenny's soil formation equation. जो सॉइल फॉर्मेशन इक्वेशन जेनी ने दी थी उसको कंप्लीट करो। देखिए जेनी ने सबसे पहले अपन बात करते हैं सॉइल फॉर्मेशन इक्वेशन शुरुआत में सबसे पहले दी किसने थी, वो दी थी डोकुचेव ने। उन्होंने जो इक्वेशन दी थी वो ये वाली इक्वेशन बिल्कुल नहीं थी, कंफ्यूज नहीं होना है। उन्होंने दी थी soil forming factors, parent material, climate और ऑर्गेनिज्म, सिर्फ और सिर्फ ये। लेकिन जेनी ने पांच सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर्स दिए, climate, parent material, organism, relief और बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म। ये पांच सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर्स दिए और कब दिए? 1941 में दिए। अब देखो इसमें से कौन सा मिसिंग है, इसको अपन शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं CLORPT, CLORPT. CL for climate, climate तो है, ठीक है। फिर बी फॉर बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स, तो ऑर्गेनिज्म भी है तो ये ऑप्शन होगा नहीं। आर फॉर रिलीफ मतलब टोपोग्राफी, तो ये भी होगा नहीं। पी फॉर पेरेंट मटेरियल, ये तो है नहीं। और यहां कौन सा बचा? टी फॉर टाइम, तो आपका सही आंसर होगा टाइम। ये मिसिंग जो इक्वेशन थी वो कंप्लीट हो गई। अब एक भाई साहब आए, जोफे भाई साहब। जोफे भाई साहब ने ये बोला कि सर आपने पांच सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर्स तो दे दिए, लेकिन इसका फर्दर अपन क्लासिफिकेशन कर सकते हैं बेस्ड ऑन एक्टिव और पैसिव। कैसे? एक्टिव सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर्स वो जो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे कुछ ना कुछ अपनी एनर्जी देते हैं, लाइक क्लाइमेट। क्लाइमेट कैसे एनर्जी देता है? टेम्परेचर और रेनफॉल से। ऑर्गेनिजम्स, ऑर्गेनिजम्स कैसे एनर्जी देते हैं? वो डिकम्पोज करते जाते हैं जो भी सॉइल मिनरल्स हैं उनको। तो एक्टिव में आते हैं क्लाइमेट और ऑर्गेनिज्म। दूसरे आते हैं पैसिव। पैसिव में आते हैं आपके रिलीफ, पेरेंट मटेरियल और टाइम। ये आपसे क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है ASRB_NET में, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सॉइल फॉर्मेशन इक्वेशन से हर बार क्वेश्चन आता है और बच्चे हर बार गलत करके आते हैं। सॉइल फॉर्मेशन इक्वेशन कौन से साइंटिस्ट ने दी थी, एक्टिव और पैसिव का किसने क्लासिफिकेशन दिया? जोफे भाई साहब ने दिया। जोफे कब दिया?
दिया था 1949 में। एक्टिव और पैसिव कौन कौन से हैं? ये दोनों एक्टिव और पैसिव है। सबसे पहले सॉइल फॉर्मेशन इक्वेशन किसने दी थी, या अगर नॉर्मल सॉइल फॉर्मेशन इक्वेशन किसने दी थी, तो जेनी ने दी थी, बिकॉज ये कंप्लीट इक्वेशन थी। क्लियर? नेक्स्ट मूव करते हैं। पार्टिकल डेंसिटी की यूनिट क्या है? क्या वो मेगाग्राम पर मीटर क्यूब या मीटर क्यूब पर मेगाग्राम या मीटर स्क्वायर पर मेगाग्राम क्या है? तो आपको सिंपल सी चीज है, बिल्कुल आसान सा है, मेगाग्राम पर मीटर क्यूब। अगर स्पेसिफिक वॉल्यूम की यूनिट पूछी जाती, स्पेसिफिक वॉल्यूम, तो वो क्या होता है? Specific volume is inverse to bulk density. तो आपकी यूनिट क्या होती? ये वाली यूनिट होती, क्योंकि वो इनवर्स होता है। फिर बात करते हैं inner most soil layer is. Inner most soil layer कौन सी है? क्या वो क्रस्ट है, क्या वो मेंटल है, क्या वो कोर है, या वो इनर मेंटल है? देखो, जब अपन क्रस्ट की स्टडी करते हैं तो ये आपकी अर्थ है, इसमें एक वी शेप बना लेते हैं अपन। सबसे पहले होता है क्रस्ट, फिर आता है आपका मेंटल, फिर आता है आपका कोर। कोर के फर्दर दो क्लासिफिकेशन है, inner core, outer core, outer core, inner core. अब एक चीज यहां से और भी पूछी जाती है। अब आप इस क्वेश्चन का आंसर तो यहां से दे सकते हो कि सबसे इनर मोस्ट लेयर कौन सी है, क्रस्ट नहीं है, मेंटल नहीं है, कोर है, तो आप आंसर दे सकते हो core, it is the right answer. लेकिन यहां से एक और क्वेश्चन पूछी जाती है कि मेंटल और क्रस्ट के बीच में जो ये लाइन है, ये वाली जो लाइन है, ये जो डिसकंटिन्यूटी है, इस डिसकंटिन्यूटी का क्या नाम है? तो आप क्या बोलोगे? मोहो डिसकंटिन्यूटी। और जो मेंटल और कोर के बीच में जो डिसकंटिन्यूटी है, ये जो लाइन है जो इसको सेपरेट करती है, इसको क्या बोलोगे? गुल्डबर्ग डिसकंटिन्यूटी। ठीक है, यहां से जो पॉसिबल क्वेश्चंस हैं वो पूछे यही जाते हैं। ठीक है, अब देखो जैसे जैसे अपन इन डेप्थ जाते हैं वैसे वैसे इसकी डेंसिटी इंक्रीज होती है। ठीक है, अब इसकी जो रिलेटिव डेंसिटी है, क्रस्ट की कितनी है, मेंटल की कितनी है, कोर की कितनी है, वो हमने अपने लेक्चर्स में बहुत डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के साथ बहुत अच्छे से समझा चुके हैं, तो यहाँ टाइम वेस्ट नहीं करेंगे उस चीज के लिए। नेक्स्ट मूव करते हैं, total percentage of sandstone and limestone in earth crust. ये थोड़ा सा डिबेटेबल क्वेश्चन था बिकॉज इसमें जो ऑप्शन है वो सही आंसर तो इसका 22 है, लेकिन ये एग्जैक्टली ऐसा क्वेश्चन आया नहीं था, मतलब 22 ऑप्शन था नहीं, तो कुछ लोगों ने उसको चैलेंज किया, कुछ लोगों ने, अ, छोड़ दिया। तो हम आपके लिए जो सही है वही लेके आए हैं कि देखो सैंडस्टोन का कंटेंट होता है 15% इन अर्थ क्रस्ट और लाइमस्टोन का कंटेंट होता है 7%। 15 प्लस 7 इज 22, तो 22 इज द राइट आंसर।
नेक्स्ट मूव करते हैं, whole earth crust igneous rock उनमें से कितनी है? पूरे अर्थ क्रस्ट में से इग्नियस रॉक कितनी है? क्या वो 95% है, क्या वो 74% है, क्या वो 5% है, या क्या वो 83% है? तो देखो, जब भी आपको होल अर्थ क्रस्ट की पूछा जाए कि पूरे अर्थ क्रस्ट में से अगर कितनी इग्नियस रॉक है, तो हमेशा 95 इज राइट आंसर। लेकिन एक तरीके से और यहां पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है घुमा के, वो क्वेश्चन होता है आपका कि बताओ अपर 5 किलोमीटर लेयर में कितनी सेडिमेंट्री रॉक्स होती है। तो वहां अगर सेडिमेंट्री रॉक्स पूछे तो आपको बताना है कि सर अपर 5 किलोमीटर्स में 74% सेडिमेंट्री रॉक्स होती है। और अगर आप पूरे अर्थ क्रस्ट की बात करोगे, क्रस्ट मेंटल कोर की बात करोगे, पूरे अर्थ पूरे सिनेरियो की बात करोगे, तब 95% क्या होगा, इग्नियस रॉक होगी। दोनों की प्रॉपर्टीज अलग-अलग हैं, इनके फर्दर क्लासिफिकेशंस हैं। इनके फर्दर क्लासिफिकेशंस में जो आपके एक्सट्रूसिव रॉक्स आती है, इंट्रूसिव रॉक्स आती है इग्नियस रॉक में, फिर सेडिमेंट्री रॉक्स में बहुत सारे उसके फर्दर टाइप्स हैं, केमिकली, बायोलॉजिकल फॉर्म्ड, ये सब टाइप्स बहुत अच्छे से हमने एक्सप्लेन किए हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following is not related to sub order. देखो, जो बच्चे ऐसे, अ, थोरो रीडिंग करके जाते हैं ना, उनको ये क्वेश्चंस नहीं आएगा कि जो बिल्कुल ऊपर से रीडिंग करके चले गए उनको शायद ये क्वेश्चन मुश्किल होगा उनके लिए, बिकॉज ये जो आपकी फंडामेंटल आई ट्रिपल एस है, न्यू वाली I triple S introduction to Indian society of soil science, उसमें से जो टेबल है आपकी जिसमें ऑर्डर, सब ऑर्डर, इन सब के जो आगे कंटेंट लिखा हुआ है, उस टेबल में से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था। और उस टेबल में से ये, ये क्वेश्चन था कि इनमें से कौन सा सब ऑर्डर में नहीं आता। वेटनेस आता है, जेनेटिक होमोजेनिटी आता है, पेरेंट मटेरियल उसमें भी आत, उसको कंसिडर करते हैं, लेकिन डायग्नोस्टिक होराइजन है ना, वो ऑर्डर का टाइप है, सब ऑर्डर का, सब ऑर्डर में इसके बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती। तो यहां सही आंसर क्या होगा, डायग्नोस्टिक होराइजन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। ये एक न्यूमेरिकल था, how to 1% urea solution for 1 metre cube for hydroponics. Hydroponics है, दैट मींस कंप्लीटली वाटर है वो गाइस, हाँ या ना? ठीक है, how much urea is needed. अब इस पर्टिकुलर 1% यूरिया सॉल्यूशन अगर अपन डालेंगे 1 मीटर क्यूब में, तो आपको सिंपल सी बात याद रखनी है, 1 metre cube is equals to 1 metre cube is equals to 1000 litres, yes और नो? ये आपको आना चाहिए। 1 metre cube is equals to 1000 litres. अब देखो 1% सॉल्यूशन डाला है, 1% अगर 100 केजीज में होता तो हम लिखते 1 केजी, लेकिन या 1 लीटर लिखते हैं, लेकिन यहां अपने पास वैल्यू क्या है, 1000 लीटर्स हैं, और 1% यहां क्या हो जाएगा, 10 केजी।
ठीक है, क्योंकि लीटर ज्यादा है, वन, अ, जीरो ज्यादा है तो इधर आपको टेन के जी हो जाएगा। तो इसका सही आंसर होगा टेन के जी, जीरो पॉइंट वन के जी नहीं, हंड्रेड के जी नहीं और थाउजेंड के जीज भी नहीं। हाइड्रोपोनिक्स में अगर एक परसेंट यूरिया सॉल्यूशन डालना है वन मीटर क्यूब में तो टेन के जीज आपको यूरिया चाहिए। आगे मूव करते हैं। Which element also helps to P fixation and Z N fixation? Phosphorus और जेड एन फिक्सेशन में कौन सा एलिमेंट हेल्प करता है? तो आपको ये आपका माइक्रोन्यूट्रिएंट्स चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया है, जहां माइक्रोन्यूट्रिएंट में जो जेड एन का, मैं आपको है ना जैसे जैसे ये टेस्ट सीरीज चल रही है वैसे वैसे मैं आपको सोर्स भी बता रहा हूं कि ये क्वेश्चन कहां से पूछा गया है। और उससे क्या होता है ना, उसका पर्पस क्या है बताने का कि जब आप प्रिपरेशन करने बैठेंगे, वापस अपनी बुक्स खोलेंगे तो आपको पता चलेगा हाँ सर ने बताया था कि यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, तो मुझे उस पोर्शन को थोड़ा और ज्यादा बारीकी से या थोड़ा और ज्यादा कंसंट्रेशन से देखना होगा, बिकॉज मुझे इस बार नेट क्लियर करना है। ठीक है, तो जब माइक्रोन्यूट्रिएंट चैप्टर खोलोगे तो जेड एन का जो Explanation दिया हुआ है उसमें एलिमेंट्स दिए हुए हैं जिसमें जेड एन फिक्सेशन, पी फिक्सेशन का काम करता है, वो कौन सा एलिमेंट है, तो उसका सही आंसर है सेफलेराइट। ठीक है, नेक्स्ट मूव करते हैं, ये आई ट्रिपल एस की बात कर रहा हूं मैं। Arsenic which form is toxic in which form, मतलब आर्सेनिक की कौन सी फॉर्म है जो ज्यादा टॉक्सिक होती है, बताइए। आर्सेनिक की कौन सी ऐसी फॉर्म है जो ज्यादा टॉक्सिक है? आप अपना इवेल्युएशन करिए। ये जो क्वेश्चन है वो सॉइल पॉल्यूशन से पूछा गया है, जिसमें जो आर्सेनिक का, अ, ब्रीफ दिया गया था, आर्सेनिक के ब्रीफ में स्पेशली ये पूछा गया था कि जो आर्सेनाइट है, मतलब इसकी दो फॉर्म्स होती है जनरली, ए एस फाइव या ए एस थ्री, इनमें से ज्यादा टॉक्सिक कौन सी होती है? तो ज्यादा टॉक्सिक वो होती है जो ज्यादा सोल्यूबल है। तो आर्सीनाइट्स है ना, वो फाइव टू टेन टाइम्स ज्यादा सोल्यूबल है और ज्यादा टॉक्सिक है देन आर्सीनेट्स। ये बहुत बारीकी वाला क्वेश्चन है नेट और नाइट का, मतलब जो लोग बहुत अच्छे से नहीं जानते सॉइल पॉल्यूशन को, जिसने अच्छे से नहीं पढ़ा है तो वो ये एक गलती कर सकते हैं। तो याद रखें कि जो आर्सेनिक की टॉक्सिक फॉर्म होती है वो आर्सीनाइट होती है। Next question, which nutrient determine, determined by mass spectrometry? कौन सा ऐसा न्यूट्रिएंट है जिसको अपन मास स्पेक्ट्रोमेट्री से डिटरमाइन करते हैं? बताइए। मास स्पेक्ट्रोमेट्री से अपन जिसको डिटरमाइन करते हैं वो है कौन सा न्यूट्रिएंट? बताइए फटाफट कमेंट सेक्शन में। वेरी गुड, मास स्पेक्ट्रोमेट्री से। Ranjeet Kumar you are saying arsenate, arsenate नहीं होता, आर्सेनाइट होता है। Very good. Phosphorus, mass spectrometry से फॉस्फोरस को डिटरमाइन करते हैं। Very good. फिर बात करते हैं Lambert Beer's law is related to, क्या वो डबल एस से रिलेटेड है, क्या वो मास स्पेक्ट्रोमेट्री से रिलेटेड है, क्या वो गैस, गैस क्रोमेटोग्राफी से रिलेटेड है, या वो फ्लेम फोटोमीटर से रिलेटेड है। लैम्बर्ट्स बियर्स लॉ होता क्या है? हम कोई भी चीज के आंसर पे जंप करने से हमारा एग्जाम तो चल नहीं रहा है, ये तो डिस्कशन और डिटेल सेशन है, और डिटेल सेशन है तो आपको एक एक चीज की डिटेल जानना जरूरी है। लैम्बर्ट बियर्स लॉ क्या कहता है? लैम्बर्ट साहब थे, उन्होंने बोला कि लेट से ये एक ग्लास है और बियर साहब ने बोला एक दूसरी ग्लास है। लैम्बर्ट साहब ने बोला जितनी इसकी थिकनेस ज्यादा होगी, अगर मैं यहां से लाइट पास करूंगा तो जितनी ज्यादा थिकनेस है उतना कम पास होगी वो लाइट। सेल्फ अंडरस्टूड चीज है, ये सुनो, लेस पासिंग होगी अगर थिकनेस ज्यादा है तो। बियर साहब ने बोला अगर इसमें से कोई सॉल्वेंट है जिसकी कंसंट्रेशन ज्यादा है तो इसमें से लाइट कम पास होगी। तो ये जो लॉ है लैम्बर्ट बियर्स लॉ, वो किसके लिए काम आता है? लैम्बर्ट बियर्स लॉ काम आता है डबल एस के लिए, ठीक है। डबल एस का आपको प्रिंसिपल भी बहुत बार पूछा जाता है, तो उसका प्रिंसिपल भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं विच न्यूट्रिएंट इज डिटरमाइंड, चलो ये हो गया question. Which instrument is use for P determining, ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो फॉस्फोरस को डिटरमाइन करने के लिए यूज किया जाता है? देखो फॉस्फोरस को यूज करने के लिए स्पेक्ट्रोफोटोमीटर यूज किया जाता है, फ्लेम फोटोमीटर यूज किया जाता है पोटेशियम और सोडियम के लिए, डबल एस यूज किया जाता है बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को डिटरमाइन करने के लिए, आईसीपी एस भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को एक साथ ज्यादा डिस्टर्ब, अगर ज्यादा क्वांटिटी है और काफी सारे न्यूट्रिएंट्स है तो आईसीपी एस यूज किया जाता है, जिसकी फुल फॉर्म होती है inductively coupled plasma atomic emission spectroscopy, ठीक है। और ये आपका स्पेक्ट्रोफोटोमीटर फॉस्फोरस के लिए यूज होता है। Jumping on the next question, 1 mole of N2 fixation requires how much ATP? एक मोल N2 को फिक्स करने के लिए, एक मोल N2 को फिक्स करने के लिए कितनी आपको एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है? क्या वो 16 एटीपी है, क्या वो 18 एटीपी है, क्या वो 25 एटीपी है, या वो 22 एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है? तो आपको आंसर पता ही है कि 16 एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है एक N2 को फिक्स करने के लिए, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, source of respiration during denitrification, तो डिहाइड्रोजिनेज होता है। फिर बात करते हैं सैंड और सिल्ट क्या है, प्राइमरी मिनरल है, सेकेंडरी मिनरल है, टर्सरी मिनरल है या एसेसरी मिनरल है? तो आपको पता है सैंड और सिल्ट प्राइमरी मिनरल है और क्ले जो है वो एक सेकेंडरी मिनरल है। देखो प्राइमरी मिनरल कौन कौन से हैं, सैंड और सिल्ट। अब देखो इनकी साइजेस इंपॉर्टेंट है, जो यूएसडीए का क्लासिफिकेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है, और जो international union of soil science का जो क्लासिफिकेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है। तो इनकी बहुत सिंपल ट्रिक हर एग्जाम में, चाहे वो S R F 2022, S R F 2023, ASRB_NET 2021 या ASRB_NET 2023, हर पेपर में ये चीज़ पूछी जाती है। बहुत बेसिक है लेकिन हर बार बच्चे गलत करते हैं because बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाती है। तो बहुत अच्छी सी मैंने ट्रिक यूज़ करी है इनको एक्सप्लेन करने के लिए सॉइल फिजिक्स के लेक्चर्स में, आप हमारे कंटेंट में देख सकते हैं। फिर बात करते हैं फाइनली फोलिएटेड और लेमिनेटेड रॉक। ये अपन बात करते हैं कि कौन सी ऐसी रॉक है जो फाइनली फोलिएटेड और लेमिनेटेड है। ये अपन किसकी बात कर रहे हैं? मेटामॉर्फिक रॉक की। क्या वो सिस्ट है, क्या वो स्लेट है, क्या वो जेनेसिस एक दूसरी टर्म आए है कंफ्यूज करने के लिए, या वो मार्बल है। ठीक है, अगर सिस्ट है तो सिस्ट इज फाइनली फोलिएटेड, अगर वेरी फाइनली फोलिएटेड आता तो स्लेट आता। ठीक है, मार्बल अलग है जो लाइमस्टोन से बनी हुई होती है, लाइमस्टोन से जो मेटामॉर्फिज्म होता है उसके बाद आपको मार्बल बनता है। Natural aggregates are called, natural aggregates को हम क्या बोलते हैं? क्या उनको पेड्स बोलते हैं, क्या उनको क्लोड्स बोलते हैं, क्या उनको फ्रेगमेंट बोलते हैं, या उनको बोलते हैं एग्रीगेट्स? देखो आपको कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए इन चारों में से, पेड्स होते हैं नेचुरल एग्रीगेट्स, तो ऑप्शन ए इज राइट। लेकिन what are clods? Clods are artificial aggregates. Artificial aggregates कैसे बने सर? आपने करी टिलेज एक्टिविटी, टिलेज एक्टिविटी जैसे ही की तो लेट से आपने friable moisture consist, friable moisture consistency पे नहीं की, उसकी वजह से कुछ एग्रीगेट्स बने, वो एग्रीगेट्स क्या होंगे? क्लोड्स होंगे। फ्रेगमेंट क्या होता है? फ्रेगमेंट होता है ब्रोकन पेड। ये आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फ्रेगमेंट क्या होता है, तो फ्रेगमेंट इज ब्रोकन पेड। अगर वो जो नेचुरली एग्रीगेट बना है अगर वो टूट जाएगा तो उसको अपन फ्रेगमेंट बोलेंगे। ठीक है, फिर बात करते हैं active factor of soil formation. जैसे कि मैंने अभी तक डिस्कस कर दिया है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता था कि एक्टिव और पैसिव फैक्टर्स किसने दिए, और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो आपको क्या बोलना है, active factors of soil formation, क्या वो क्लाइमेट है? जी हाँ, क्लाइमेट है। क्या वो बायोस्फीयर है? बिल्कुल है, मतलब option A is right. Climate time बिल्कुल नहीं है, बायोस्फीयर है लेकिन टाइम नहीं है, पेरेंट मटेरियल नहीं है और टाइम भी नहीं है, तो ये दोनों आपके सही है, मतलब option A is correct. Next question, most influential factors of soil forming processes. अब आपको ये लाइन जो है वो लिखी भी नहीं आई ट्रिपल एस में या आपकी ट्रेटाइज बुक में, तो आप क्या सोचते हो कि सर मुझे तो नहीं पता ये चीज़, लेकिन देखो जेनी ने जो फैक्टर्स दिए थे, ChlorPit, climate, organism, relief, parent material और टाइम, उनमें से जो, जो सीक्वेंस है ना, जैसे सबसे पहले क्लाइमेट आता है तो उसका इन्फ्लुएंस सबसे ज्यादा है, बिकॉज उसमें रेनफॉल और टेम्परेचर दोनों काउंट होते हैं और उसी की वजह से सॉइल फॉर्मेशन सबसे ज्यादा अफेक्ट होता है। तो सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल कौन सा है? क्लाइमेट। अगर आपसे सीक्वेंस पूछे ऑर्गेनिज्म, फिर पूछे रिलीफ, फिर पूछे पेरेंट मटेरियल, फिर पूछे तो टाइम। ये इसका सीक्वेंस है, सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये और फिर ये। तो यहां सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल कौन सा है? क्लाइमेट। बात करते हैं next, the moisture content at which maximum compaction occurs. ऐसा कौन सा मॉइस्चर कंटेंट है जहां हम कॉम्पैक्शन करें तो सबसे ज्यादा कॉम्पैक्शन होगा? अब देखो तीन टर्मिनोलॉजीज आती है, कॉम्पैक्शन, कॉम्प्रेशन और कंसोलिडेशन। जब आप सॉइल फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ते हो, ये तीनों प्रॉपर्टीज में आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हो, तो इनका हमने डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन से बहुत अच्छे तरीके से समझा रखा है। You can watch those lectures और आपके डाउट्स सॉल्व हो सकते हैं। यहां हम आपको ज्यादा टाइम नहीं लेंगे because this is paper analysis, वो पूरा ही अलग टॉपिक हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्या वो प्रॉक्टर इंडेक्स होगा? प्रॉक्टर तो हो सकता है, लेकिन इंडेक्स क्या चीज है? नहीं sir. Proctor moisture content absolutely right. Moisture equivalent नहीं सर, मॉइस्चर इक्विवेलेंट तो कुछ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से रिलेटेड हमें कुछ याद आ रहा है कि सर ऐसा कुछ होता है कि एक जो सॉइल है सेचुरेटेड है उसको हमने थाउजेंड टाइम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे घुमाया, एक सैंडी सॉइल है, एक क्ले सॉइल है, अब इसके बाद में जो वाटर कंटेंट बचा that is known as moisture equivalent. ये और नो, इसकी यही डेफिनेशन होती है। अब ये जो कॉम्पैक्शन पूछा है इसका आंसर क्या होगा? Option B is right, Proctor moisture content. ये है आपका एफसी मतलब फील्ड कैपेसिटी, नहीं बिल्कुल नहीं। फिर बात करते हैं पोटेंशियल एसिडिटी मेजर्ड बाय। अच्छा पोटेंशियल एसिडिटी क्या होती है सर? आपने तो सिर्फ हमें बताया एक्टिव एसिडिटी, एक्सचेंजेबल एसिडिटी और रेजिडुअल एसिडिटी, और सर बताया तो था पोटेंशियल एसिडिटी लेकिन सर भूल गए, बताइए वापस। तो देखो पोटेंशियल एसिडिटी वो एसिडिटी होती है कि आपकी अभी जो सॉइल है इस कंडीशन में वो एसिडिटी नहीं प्रोवाइड करा रही है, उसमें एसिडिटी पे कोई इफेक्ट नहीं है, बट अगर उसमें थोड़ा सा केमिकल चेंजेस या उसमें इक्विलिब्रियम का चेंज हुआ तो वो हो सकता है कि वो आपकी एसिडिटी को एनहेंस करे। जैसे पोटेंशियल एसिडिटी का पीएच पूछा जा सकता है आपसे कि बताओ पोटेंशियल एसिडिटी जो होती है उस पर्टिकुलर सॉइल का पीएच कितना होता है, तो उसका पीएच होता है सिक्स। अब इसमें अगर थोड़ा सा भी लाइक केमिकल चेंजेस हो जाए तो वो एसिडिक सॉइल में कन्वर्ट हो जाएगी और मेनली एसिडिक सल्फेट सॉइल्स बना लेती है जिसका पीएच होता है लेस देन थ्री पॉइंट फाइव। अभी पीएच होता है सिक्स। अब इनमें से अगर पोटेंशियल एसिडिटी को मेजर करना है तो क्या यूज करना पड़ेगा? C A C L two, T E A या S M P? C A C L two इसका राइट आंसर है। फिर बात करते हैं पायरोक्सिन इज एग्जाम्पल ऑफ, क्या वो आइनोसिलिकेट का? अब देखो आइए क्या है आइनोसिलिकेट, सोरोसिलिकेट, टेक्टोफाइलो। जब अपन क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल मिनरल्स पढ़ते हैं सॉइल मिनरलोजी और केमिस्ट्री में, तो आपको जो सिलिका टेट्राहेड्रॉन के बेस पे कुछ क्लासिफिकेशंस हैं। सबसे पहला क्लासिफिकेशन है नेसोसिलिकेट, जिसका दूसरा नाम होता है क्या? Island silicate. आइलैंड मतलब जिसके आसपास कोई नहीं है, जिसके आसपास कोई भी नहीं है, उसको कहते हैं अपन नेसोसिलिकेट, ठीक है।
मतलब जो सिलिका टेट्राहेड्रॉन है उसकी शेयरिंग किसी से भी नहीं है, वो अपने आप में अकेला है, ठीक है। उसके बाद में आते हैं आपके नेसो के बाद में सोरो, फिर साइक्लो, फिर आइनो। आइनो में दो टाइप्स होते हैं, देखो यहां इन डिटेल नहीं पूछा गया है, बहुत सिंपल सा पूछा गया है। इसमें आइनो में एक होता है सिंगल चेन, एक होता है डबल चेन। जो सिंगल चेन आइनोसिलिकेट है उसका एग्जाम्पल होता है पायरोक्सिन। जो डबल चेन सिलिकेट्स है इसका एग्जाम्पल होता है एम्फीबोल। ये ग्रुप्स हैं, ठीक है। फिर सोरोसिलिकेट्स के अलग एग्जाम्पल्स हैं। टेक्टोसिलिकेट में चारों के चारों सिलिका टेट्राहेड्रॉन लिंकेज एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं, और फाइलोसिलिकेट जो आपके सोइल क्ले मिनरल्स आ गए, हर एक में इतना पोटेंशियल है कि यहां से 10-10 क्वेश्चंस बन सकते हैं, और जो भी 10-10 क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हमने अपनी जो टेस्ट सीरीज है उसमें डाल रखे हैं कि आइनोसिलिकेट के पायरोक्सिन में भी 6 अलग-अलग मिनरल्स हैं, उनको कैसे इफेक्टिवली आप लॉन्ग टर्म तक याद कर सकते हैं, उसके लिए हमने एक ट्रिक बनाई। फिर डबल चेन आइनोसिलिकेट एम्फीबोल को कैसे याद कर सकते हो, तो उसको ये एक अलग ट्रिक है। लेट्स से उसमें जो, अ, मिनरल्स हैं कमिंगटोनाइट, ग्रूनेराइट, अ, ट्रेमोलाइट, ये सब अलग-अलग उसकी एक ट्रिक बनाई हुई है ताकि आप एग्जाम टाइम में भी कंफ्यूज नहीं हो। फिर सोरोसिलिकेट में क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस हैं, टेक्टोसिलिकेट में क्या टेक्टोसिलिकेट की प्रॉपर्टीज है, क्या उसका फॉर्मूला है, क्या उस पर चार्ज है, कितनी वेदरिंग एबिलिटी है, ये सब की सब यहां से पोटेंशियल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। दैट इज वाई मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं कि सिर्फ इतना जानना काफी नहीं है, इसके पीछे का पर्दा भी जानो कि इसके पीछे क्या-क्या चीजें हो रही हैं और इसकी केमिस्ट्री क्या है। जब आप soil science net का पेपर देने बैठोगे तो यू मस्ट इंश्योर कि आपको इन चीजों के बारे में अच्छी खासी नॉलेज हो, बिकॉज यहां से बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं गाइस। बात करते हैं next, for micronutrient determination which of the following is used. क्या वो 0.0005 मोलर का डीटीपीए यूज होता है, क्या 0.05 का या 0.5 का या 0.005? अब किसी ने अगर ऊपर ऊपर से याद किया होगा तो वहां जाके कंफ्यूज हो गया होगा। तो आज का सही आंसर है 0.005 डीटीपीए एट पीएच 7.3, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं सेलाइन सोइल का पीएच क्या है। देखो जो आपकी सेलिनिटी और एल्कलिनिटी में तीन टाइप ऑफ सोइल होती है, सेलाइन सोइल, एल्कली सोइल और saline alkali soil. Saline soil का पीएच होता है लेस देन 8.5, एल्कलाइन सोइल का पीएच होता है मोर देन 8.5 और सेलाइन एल्कलाइन सोइल का भी पीएच होता है मोर देन 8.5, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि सेलिनिटी ज्यादा है एल्कलिनिटी ज्यादा है, बट इन केस आपसे पूछा जाए तो मोर देन 8.5 अकॉर्डिंग टू न्यू आई ट्रिपल एस, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं, which micro organisms are found in saline soil. अब बताओ कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ज्यादा मिलते हैं सेलाइन सोइल में। अब देखो इसका सिंपल सा रीजन हो सकता है, क्या बैक्टीरिया है? अगर आपसे पूछा जाए बैक्टीरिया इनकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन होती है, मोस्ट पॉपुलेटेड, सबसे ज्यादा नंबर इन्हीं का होता है, नंबर की बात कर रहा हूं मैं। फंजाई का सबसे ज्यादा बायोमास होता है सॉइल में, एल्गी का सबसे कम नंबर होता है। अब यहां से पूछा गया है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऐसा कौन सा है जो सेलाइन सॉइल में प्रेजेंट है, तो अपने को थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि सेलाइन सॉइल मतलब जहां एरिड और सेमी एरिड कंडीशंस हो, ये सुनो, जहां एरिड और सेमी एरिड कंडीशंस हो तो मतलब वहां ड्राई कंडीशंस हैं, और ड्राई कंडीशंस में कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म सबसे ज्यादा प्रेजेंट है, तो वो है एक्टिनोमाइसीटीज। क्लियर? Very good. आगे बढ़ते हैं। For micro organisms, which micro organisms found lowest in rhizosphere? अभी अपन ने बात की कि राइजोस्फीयर सबसे ज्यादा, राइजोस्फीयर देखो, राइजोस्फीयर से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राइजोस्फीयर क्या है। रूट के, ये लेट से ये रूट है, ठीक है, ये सोइल है, ये आपका प्लांट है, ये रूट है, ये जो एरिया है ना इसके साथ वाला, मैं आपको इसको थोड़ा सा और हाईलाइट करके बताता हूं। ये जो एरिया है इसके साथ साथ वाला जो टोटली इन्फ्लुएंस्ड है रूट हेयर्स या डायरेक्टली रूट से, that is known as rhizosphere. और ये एरिया कितना, टू एम एम का जो एरिया है, that area is known as rhizosphere, ठीक है। अब ये एरिया में सबसे ज्यादा माइक्रोबियल एक्टिविटी होती है because microbes सबसे ज्यादा यही होते हैं। ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया, लेकिन इसका आंसर क्या लिखें, जिसकी पॉपुलेशन सबसे कम होती है वो है यहां एल्गी, ठीक है। नेक्स्ट अपन मूव करते हैं, negative adsorption capacity is maximum of which clay nutrient. देखो सबसे पहले इसको समझने के लिए अपने को ये समझना पड़ेगा नेगेटिव एड्सॉर्प्शन का मतलब क्या होता है, फिर अपन बात करेंगे इन पर्टिकुलर क्ले मिनरल्स की। तो देखिए नेगेटिव एड्सॉर्प्शन क्या होता है, अपन लिख लेते हैं। देखो ये पर्टिकुलर वर्ड है, नेगेटिव का मतलब माइनस में और पॉजिटिव का मतलब प्लस में, ये सबको आता है, हम इस पे फोकस करते हैं एड्सॉर्प्शन। देखिए पर्टिकुलर ये एक सरफेस है, ठीक है, जिस सरफेस पे कोई मॉलिक्यूल आके एड्सॉर्ब होगा उसको अपन बोलते हैं एड्सॉर्बेंट, और जो मॉलिक्यूल इस पे आके अटैच होगा उसको अपन बोलते हैं एड्सॉर्बेट। ये कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपको याद होनी चाहिए, ठीक है।
अब देखो, एड्सॉर्बेट एक सरफेस पे आके एड्सॉर्ब होगा, उस सरफेस को अपन बोलते हैं एड्सॉर्बेंट। अगर वो एड्सॉर्बेट आके यहाँ अटैच हुआ, that means कुछ ना कुछ एड्सॉर्प्शन हुआ, तो हम इसको नेम देंगे पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन। अगर लेट से इस पर्टिकुलर यहाँ एड्सॉर्ब नहीं हुआ because of any reason, अब वो रीजन हम इस थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे, because of any reason यहाँ कोई एड्सॉर्प्शन हुआ ही नहीं, तो अपन इसको क्या बोलेंगे, नेगेटिव एड्सॉर्प्शन। और ये कब होता है, हम इसको, इसको डिटेल में पढ़ते हैं कि ये कब हो सकता है। देखो ये कब होगा नेगेटिव एड्सॉर्प्शन, घबराने वाली बात नहीं है, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। लेट से ये आपकी क्ले है, ये आपकी क्ले पार्टिकल है जिसका नेगेटिव चार्ज है, जिसका surface most of the times negatively charge होता है। अब देखो यहां कोई क्ले पार्टिकल, ये क्ले पार्टिकल है, यहां कोई अनायन लेट से फॉस्फोरस आया, H two P O four minus है, H two P O four minus आएगा तो क्या इस पे एड्सॉर्ब हो पाएगा? नहीं, because like charges repel each other. अगर सेम चार्जेस होंगे तो एक दूसरे को धक्का देगा, हाँ या ना? अब धक्का देगा तो ये रिपेल करेगा इसको, और रिपेल कितना ज्यादा करेगा वो डिपेंड करता है इसके सरफेस चार्ज पे। लेट से कल भी मैंने ये चीज समझाई थी कि एक आपका कोई, अ, लेट से एक पर्सन है जिसकी स्ट्रेंथ है कुछ, जो एक लेट से ये टेबल है इसको पुश कर सकता है दस मीटर तक, एक उससे ज्यादा स्ट्रेंथ वाला बंदा है जो सेम टेबल को बीस मीटर तक पुश कर सकता है, तो ज्यादा कैपेसिटी किसकी हुई? इस बंदे की, जिस जो ज्यादा दे, जो ज्यादा दूर तक कोई ऑब्जेक्ट को पुश कर सकता है, ये सुनो। वैसे ही क्ले पार्टिकल जिसका सरफेस चार्ज ज्यादा होगा वो उस पर्टिकुलर एलिमेंट को ज्यादा दूर तक पुश कर पाएगा, मतलब ज्यादा दूर तक रिपेल कर पाएगा। और रिपेल यहां कौन करेगा? जिसका सरफेस चार्ज सबसे ज्यादा है, और वो होता है वर्मिकुलाइट का, वर्मिकुलाइट का। और that is why इसकी सीईसी सबसे ज्यादा होती है। ये भी पूछा जाता है कि कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी कौन से मिनरल की सबसे ज्यादा होती है, तो वो होती है वर्मिकुलाइट की। ठीक है, I hope आपको नेगेटिव एड्सॉर्प्शन समझ में आया होगा। ठीक है, यहां वर्मिकुलाइट इसका सही आंसर होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which moisture regime is suitable for leaching. ये लीचिंग की पूछा गया है, ठीक है, कौन सी मॉइस्चर रिजाइम है जो लीचिंग के लिए सूटेबल है? ठीक है, उस्टिक, उडिक, एरिडिक और एक्विक। बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दोगे। देखना चाह रहा हूं कि आप कितने सोए हो या जगे हुए हो। Main limitation of Stokes law, आपने फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ी होगी तो स्टोक्स लॉ से आप अवॉइड नहीं कर सकते। स्टोक्स लॉ ये बोलता है कि ये एक पर्टिकुलर, लेट से ये एक जगह है जहां एक सॉइल सस्पेंशन है, उस सस्पेंशन में डिफरेंट एक सैंड पार्टिकल है, एक सिल्ट पार्टिकल है और एक क्ले पार्टिकल है। तीनों की साइज अलग-अलग है। ये कितना जल्दी सेटल होंगे वो डिपेंड करेगा कि इनका रेडियस कितना बड़ा है। मतलब जितना ज्यादा ऑब्जेक्ट हैवी होगा वो जल्दी सेटल डाउन करेगा, यस और नो। बस स्टोक्स लॉ यही कहता है कि आपका जो ऑब्जेक्ट है वो डिपेंड करेगा, जो इसका फॉलिंग पार्ट रेट है वो डिपेंड करेगी इसके मास के और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है इसके रेडियस के, ठीक है, मास डेंसिटी वगैरह। अब देखो इनमें लिमिटेशंस थी, चार लिमिटेशंस मेन थी स्टोक्स लॉ की और बार-बार पूछी जाती है। एस आर एफ 2023 में पूछी गई, एस आर एफ 2022 में पूछी गई, 21 में पूछा गया, ASRB_NET 21 में पूछा गया, ASRB_NET 23 में पूछा गया कि इनकी लिमिटेशंस क्या है। लेकिन इस बार क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछ लिया, इन्होंने बोला लिमिटेशन नहीं जाननी मुझे, मुझे बताओ सबसे ज्यादा लिमिटेशन किसकी है। अब देखो सबसे ज्यादा लिमिटेशन अगर साइज की होती, साइज ये बोलता है कि साइज इतना भी छोटा नहीं होना चाहिए, लेस देन 0.0002 नहीं होना चाहिए कि वो ब्राउनियन मूवमेंट शो कर दे, जो जिगजैग मूवमेंट होता है। तो हम बोलते हैं कि लेट से ठीक है, हम क्ले साइज पार्टिकल रख लिया जो इससे तो थोड़ा छोटा है, बट क्या होगा कि वो ब्राउनियन मूवमेंट शो नहीं करेंगे, और सिल्ट से क्ले पार्टिकल के साइज अपन ने रख ली, जो कोलोइड की पार्टिकल है उसको अपने हटा दिया। ग्रेविटी ऑफ पार्टिकल ठीक है वो भी हटा दिया एक बार के लिए, रिजिडनेस ये भी हटा दी, लेकिन जो पार्टिकल शेप है ना, इन्होंने बोला कि सिल्ट और क्ले पार्टिकल ले सकते हो, और हमें पता है कि जो सिल्ट और क्ले पार्टिकल्स हैं, मेनली जो क्ले पार्टिकल्स हैं उनकी प्लेट शेप्ड होता है वो, और जो प्लेट शेप्ड है और इनकी एक लिमिटेशन थी कि वो पार्टिकल स्फेरिकल होने चाहिए, ये इनकी शेप का एक लिमिटेशन था। ये सबसे बड़ी लिमिटेशन थी वो थी पार्टिकल शेप। आप अगर स्टोक्स लॉ को समझना चाहते हैं तो हमारे सॉइल फिजिक्स के लेक्चर्स में बहुत अच्छे से, मैं फिर बोलता हूँ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन से, ताकि आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहे, उसको बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं और वहाँ उसकी सारी लिमिटेशंस, उसके सारे रूल्स, उसकी सारी जो लॉज हैं वो सारे अच्छे से समझाए हुए हैं। ठीक है, बात करते हैं different size of soil minerals is called. बताओ different size of soil minerals, अगर अलग-अलग साइजेस के सॉइल मिनरल्स हैं, क्या उसको सेपरेट्स बोलते हैं, क्या उसको टेक्सचर बोलते हैं, क्या उसको सॉइल पार्टिकल बोलते हैं, क्या उसको स्ट्रक्चर बोलते हैं। ये आपको न्यू आई ट्रिपल एस में फिजिकल प्रॉपर्टीज का जो चैप्टर है, फिजिकल प्रॉपर्टीज चैप्टर फिफ्थ, उसके पहले पेज में मिल जाएगा। सॉइल टेक्सचर के अंदर लिखा हुआ है, सॉइल टेक्सचर की जो हेडिंग है उसके अंदर में एक डेफिनेशन लिखी हुई है सॉइल सेपरेट की। वो डेफिनेशन है different sizes of soil particles are known as soil separates. तो इसका आंसर है soil separates. Relative proportion of sand, silt, clay is known as texture. Soil particle है, एक, एक इंडिविजुअल पार्टिकल की बात कर रहा है, और सॉइल स्ट्रक्चर होता है arrangement of different soil particles is known as soil structure, जिसके आगे फर्दर चार टाइप्स होते हैं, प्लेटी, प्रिज्मेटिक, ये सब।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। 4 to 75 mm of size of soil particle is called. देखो अगर आपने थोड़ा ध्यान नहीं दिया, फैक्चुअल क्वेश्चंस काफी सारे आ रहे हैं, आप देख पा रहे हो फैक्चुअल क्वेश्चंस बहुत आते हैं और फैक्चुअल क्वेश्चंस एक अपॉर्चुनिटी लाते हैं आपके पास कि आप अच्छा स्कोर कर पाओ, because वो इन डेप्थ उतने नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। अब देखो 4 टू 75 mm की जो रेंज है उसको क्या बोलेंगे? ग्रेवल बोलेंगे, कोबल बोलेंगे, स्टोन बोलेंगे या पेबल बोलेंगे, ठीक है। न्यू आई ट्रिपल एस में जब आप फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ोगे, जैसे मैंने बोला सॉइल टेक्सचर के अगला वाला पेज टर्न करोगे, सबसे टॉप हेडिंग में यही सारी चीज लिखी हुई है। ग्रेवल की साइज दी हुई है 2 से 4 mm, फिर दी हुई है पेबल की 4 से 75 mm, ग्रेवल पेबल कोबल 75 से 250, 250 से 600, और एक कैटेगरी और आ जाती है जिसको अपन बोलते हैं बोल्डर, और बोल्डर की रेंज होती है मोर देन 600 mm, ठीक है। तो यहां से आपका कौन सा पूछा गया, 4 से 75, तो पेबल इसका राइट आंसर है, ठीक है, pebble is correct answer. पे-, ग्रेवल पेबल, इसकी मैंने एक शॉर्ट फॉर्म भी बताई थी जब हम क्लास में डिस्कस कर रहे थे, gravel pebble cobble stone boulder. मैंने ये बोला था पीसीएस बोर्ड, पीसीएस बोर्ड का एग्जाम है, तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो कि अगर आपको फैक्चुअल क्वेश्चंस में प्रॉब्लम है, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर डाटा इतना ज़्यादा soil_science में है कि हम याद नहीं रख पा रहे, तो उसके भी सिंपल ट्रिक्स होती हैं कि आप लॉन्ग टर्म तक बहुत आसान तरीके से कैसे याद रख सकते हो, because कोई भी यहाँ ऐसा जीनियस बॉन्ड माइंड नहीं है कि सब कुछ आपको, जैसे स्वामी विवेकानंद का था कि पेपर बेस्ड मेमोरी थी, आपको जो देखा वो याद रह गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्टूडेंट्स में बहुत ज़्यादा डिफर करता है कि उनको किसी को कॉन्सेप्ट अच्छे से याद रहते हैं, किसी को फैक्चुअल क्वेश्चंस अच्छे से याद रहते हैं, बट we try कि जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है पेपर की वो आपको याद रहे, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which is not true about micropores. Micropores से क्या सही नहीं है, not true पूछा यहां। क्या वो वाटर रिटेनिंग है, क्या वो वाटर कंडक्टिंग है, क्या कैपिलरी राइज उनमें होता है, या वो 0.06 mm से सही है। अब देखो वाटर रिटेनिंग होते हैं ये सही है, कैपिलरी राइज होता है ये भी सही है, ये साइज भी सही है, लेकिन वाटर कंडक्टिंग नहीं होते, वाटर कंडक्टिंग मैक्रोपोर्स होते हैं, तो that is wrong, ठीक है, ये मैक्रोपोर्स की कहानी है, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं, मॉइस्ट soil हैज प्लास्टिसिटी। कौन सी प्लास्टिसिटी होती है मॉइस्ट soil में? क्या फ्राइबल होती है, क्या प्लास्टिक होती है, क्या ड्राई होती है, या स्टिकी होती है?
आपको बहुत इजी आंसर है, जनरल लेवल का क्वेश्चन है, तो आप इसको बहुत आसानी से कर सकते हो, ठीक है। अवेलेबल वाटर इज, ये भी बहुत जनरल क्वेश्चन है, आई होप कि आप इन क्वेश्चंस को अप-, अपने एंड पे कर पाओगे। अवेलेबल वाटर कौन सा होता है? फील्ड कैपेसिटी से परमानेंट विल्टिंग पॉइंट पे होता है, या परमानेंट विल्टिंग पॉइंट वाला अवेलेबल वाटर है, या परमानेंट विल्टिंग पॉइंट से हाइग्रोस्कोपिक कोफिशिएंट है, या हाइग्रोस्कोपिक कोफिशिएंट वाला है। तो आपको पता है फील्ड कैपेसिटी से परमानेंट विल्टिंग पॉइंट अगर आपको रेंज पूछी जाए 0.33 से 15 बार की जो रेंज है, that is between available water. ये कैपिलरी वाटर का एक टाइप है जिसमें से आधा अवेलेबल होता है और आधा अवेलेबल नहीं होता। आयरन डेफिशिएंसी कॉजेज, बहुत सिंपल क्वेश्चन है मिनरल न्यूट्रिशन का। आयरन डेफिशिएंसी कॉजेज क्या कॉज करता है? Interveinal chlorosis on younger leaves, interveinal chlorosis हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, interveinal chlorosis on older leaves, dieback symptoms, chlorosis on old leaf या नेक्रोसिस। देखो इस, इसकी एक सिंपल सी टर्म है, आप याद रखोगे कि जब क्लोरोसिस पूछी जाए, ठीक है, इंटरवेनल क्लोरोसिस, कंप्लीट क्लोरोसिस या कंप्लीट इंटरवेनल क्लोरोसिस, तीन टाइप की क्लोरोसिस होती है। क्लोरोसिस मतलब येलोइंग ऑफ लीव्स। अब एक यहां से आप याद रख लो कि ये वाई और ये ओल्ड, या Y for young leaves, O for old leaves. Complete chlorosis होती है यंगर लीव्स में due to sulphur, older leaves में होती है ड्यू टू आपकी नाइट्रोजन। इंटरवेनल क्लोरोसिस होती है ड्यू टू आयरन, ये होती है ड्यू टू ओल्डर लीव्स में मैग्नीशियम। ऐसे याद रख लो, कभी नहीं भूलोगे और हमेशा लॉन्ग टर्म तक आपको चीजें याद रहेगी। Younger leaves, older leaves, complete chlorosis, interveinal chlorosis. Necrosis होती है डेथ ऑफ लीफ, ठीक है। फिर बात करते हैं स्टेटमेंट, एक ही स्टेटमेंट का क्वेश्चन आया था, एक या दो ही क्वेश्चन आए थे। हम ये सोच रहे थे कि बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, but it was quite surprise to us also. Statement 1, fertile soils are productive, fertile soils are productive, या statement 2, productive soils are fertile. बहुत इजी क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिखो। फर्टाइल सॉइल्स मे बी प्रोडक्टिव और मे नॉट बी प्रोडक्टिव, ठीक है, जरूरी नहीं है, लेकिन productive soils are fertile. Statement 2 is correct, statement 2 is correct, ठीक है। इसमें एक ये प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि देखो फर्टाइल सॉइल और प्रोडक्टिव सॉइल का मतलब क्या है कि हो सकता है सॉइल में न्यूट्रिएंट्स हो, ठीक है, लेकिन अगर उसकी वजह से प्रोडक्टिविटी नहीं है, प्रोडक्टिविटी क्या है जो क्रॉप यील्ड में बा-, अपन मेजर करते हैं, और फर्टिलिटी क्या है जो सॉइल में न्यूट्रिएंट स्टेटस को अपन देखते हैं, ठीक है। तो स्टेटमेंट 1 यहाँ से कंप्लीटली जस्टिफेबल नहीं है, that is why statement 2 is correct. Which colour soil warm rapidly, कौन सी कलर की जो सॉइल है वो ज्यादा जल्दी गर्म होती है? क्या वो डार्क कलर की सॉइल है, क्या वो व्हाइट कलर की सॉइल है, या वो ग्रे कलर की सॉइल है? देखो एक, अ, सिंपल सी अनाउंसमेंट ये थी, मतलब बिफोर ऑफ द क्लास मुझे बतानी चाहिए थी। आप ये चीज़ हमेशा याद रखें कि ये जो क्वेश्चन है वो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं। आपको पहली स्लाइड में मैंने दिखाया था, these are memory based questions. इनके जो ऑप्शंस हैं हो सकता है कि एग्जैक्ट कॉपी नहीं है, क्योंकि ASRB_NET आपको कंप्लीट पेपर नहीं देता है, ना वो आपको कुछ डिजिटल फॉर्म में कुछ देता है। आप जाते हो पेपर देने, आप पेपर देके वापस आ जाते हो, जो आपको याद रहता है हम वो लिखते हैं और आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं कि आप पेपर से पहले अपने आप को एक इवेल्यूशन देख लो कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हो सकता है कि इसमें कुछ ऑप्शंस में लैंग्वेज का डिफरेंस हो, हो सकता है कि जो ऑप्शंस हैं उसमें भी कुछ हल्का फुल्का डिफरेंस हो, बट जो हमारा मैसेज है वो है कि इस प्रकार के मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और वही आपको उसी हिसाब से तैयारी करनी है, ठीक है। सर आप NET_Soil_Science की क्लास डेली लिया करो। हम NET_Soil_Science की क्लास डेली लेते हैं और हमारे कोर्स है जो आपको मैंने शुरुआत में बताया था ASRB_NET और SRF soil science, उसके लिए आप गिवन नंबर्स पे कॉल कर सकते हो, वीडियो की शुरुआत में दिए गए हैं, ठीक है। बात करते हैं next, when K is more fix then coordination number will be. Coordination number क्या होता है? देखो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है कि एक सेंट्रल केटायन है, लेट्स से पोटेशियम है, इसके आसपास कितने अनायंस अकोमोडेट कर सकते हैं, ठीक है, इसके आसपास कितने अनायंस अकोमोडेट कर सकते हैं, मतलब एक केटायन कितने दूसरे अनायंस के टच में है। यहां 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, लेट्स से ये यहां 11 है, ठीक है। लेकिन हमेशा याद रखना कि जो लेट्स से एक और कर लेते हैं, पोटेशियम के केस में 12 ही कोऑर्डिनेशन नंबर होता है जब वो टाइटली बॉन्ड होता है, तो 12 कोऑर्डिनेशन नंबर, ठीक है। अब कोऑर्डिनेशन नंबर आता कहां से है? यहां से एक और क्वेश्चन पूछा गया है कि कोऑर्डिनेशन नंबर आपने देख लिया, ये होता है कि कोऑर्डिनेट एक कैटायन है वो दूसरे एनायंस के कितने ज्यादा टच में है। अब ये तो डिपेंड करेगा ना कि वो कैटायन कितना बड़ा है। अगर ये कैटायन इतना सा होता तो क्या 12 एनायंस अकोमोडेट कर पाते हैं यहां गाइज? नहीं कर पाते ना। दैट मींस ये डिपेंड करता है एक फैक्टर पे, वो होता है रेडियस रेशियो लो। इस लो पे डिपेंड करता है कि इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा। और रेडियस रेशियो क्या होता है? Radius of cation upon radius of anion. Radius of cation, जो केटायन का कितना रेडियस है बिलो अनायन का कितना रेडियस है, ठीक है, उस रेशियो पे डिपेंड करता है कि वो कितने अनायंस को अकोमोडेट करेगा। यहां आंसर 12 है। नेक्स्ट मूव करते हैं। Clay is also known as, क्या स्केलेटन बोलते हैं क्ले को? नहीं, स्केलेटन उसको बोलते हैं जो एक्टिव पार्ट नहीं है। जैसे आपका स्केलेटन ढांचा है वो एक्टिव पार्ट नहीं है, आपको सपोर्ट दे रहा है, बट आपका जो फ्लैश है, जो आपका मसल्स है, वो एक्टिव पार्ट है। वैसे ही स्केलेटन होता है सैंड प्लस सिल्ट, और जो फ्लैश है उसको अपन बोलते हैं clay because that is active part. Active part मतलब it hold charges, it shows cation exchange capacity और it is responsible for different mechanism in soil. तो इसका आंसर है flesh is clay. Next move करते हैं, सोडियम हेल्प्स इन, क्या वो फ्लोकुलेशन में हेल्प करता है, क्या वो डिस्पर्जन में हेल्प करता है, क्या वो एग्रीगेशन में हेल्प करता है, या none of the, none of these. देखो सोडियम एक मोनोवेलेंट केटायन है, सब जानते हैं, Na plus की फॉर्म में होता है। अब ये हमेशा डिस्पर्जन कोज करता है। डिस्पर्जन कोज इसलिए करता है बिकॉज इसकी जो साइज है ये सोडियम एलेट से, इसकी साइज होती है 0.98 एंगस्ट्रॉम जब वो अनहाइड्रेटेड फॉर्म में होता है। जैसे ही वो हाइड्रेटेड होता है उसकी साइज इंक्रीज हो जाती है 2.20 एंगस्ट्रॉम में। अब सर साइज इंक्रीज होने से मुझे क्या लेना देना, डिस्पर्जन कैसे हुआ आप तो ये समझाओ। डिस्पर्जन ऐसे हुआ, देखो दोस्तों ये सोइल थी, इसमें अलग अलग लेट से सोडियम के पार्टिकल्स ऐसे थे, ठीक है। अब जैसे ही आपने पानी डाला तो क्या हुआ, ये पार्टिकल्स बड़े हो गए, तो एक दूसरे को इन्होंने सरफेस, इनको ज्यादा सरफेस चाहिए, ऐसे थे, इनको ज्यादा सरफेस चाहिए एक्सपेंड करने के लिए, तो एक दूसरे को इन्होंने रिपेल किया ना, दैट इज वाई डिस्पर्जन हो गया। डिस्पर्जन का मतलब एक साथ आप थे, उनको आप दूर चले गए, that is known as dispersion. और सोडियम यही करता है, sodium shows dispersion. Next move करते हैं, carbon sequestration is maximum in. Let's understand the concept of carbon sequestration. What is carbon sequestration? Carbon sequestration आज के टाइम पे सबसे हॉट टॉपिक बना हुआ है, चाहे वो रिसर्चर्स लो, चाहे वो क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, तो हर एक के मुंह पे एक ही नाम है, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन। और एएसआरबी वालों के पास भी एक ही नाम है, उन्होंने भी क्वेश्चन दिया। अब देखो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन का मतलब होता है टर्निंग और होल्डिंग द सॉइल, टर्निंग और holding the carbon into the soil. अगर आप जो एनवायरमेंट में जो कार्बन है, लेट से CO2 है, सीएफसी है और बाकी सारे जो भी कार्बन के सोर्सेज हैं, उन सोर्सेज को कोई ना कोई मैकेनिज्म से आप सोइल के अंदर स्टोर कर लो। Storage of those environmental carbon elements into soil is known as carbon sequestration. अब कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन पूछा गया सबसे ज्यादा कौन सी सोइल में हो सकता है, क्या वो सैंडी सोइल में हो सकता है, क्या वो लोम सोइल में हो सकता है, क्या वो क्ले सोइल में होता है। यहां कॉन्सेप्ट आता है स्पेसिफिक सरफेस का, जिसका स्पेसिफिक सरफेस सबसे ज्यादा होगा उसका कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन ज्यादा होगा, बिकॉज स्पेसिफिक सरफेस मतलब उसके पास एरिया कितना है, जितना ज्यादा एरिया होगा उतना ज्यादा ही तो वो रोक पाएगा किसी को, हाँ या ना। तो क्ले के पास सबसे ज्यादा स्पेसिफिक सरफेस एरिया होता है और clay is, that is why clay has सब हाईएस्ट पोटेंशियल ऑफ कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, ठीक है। तो यहां जो आंसर होगा वो होगा क्ले। नेक्स्ट मूव करते हैं, obligate anaerobic N2 fixation is, ऑब्लिगेट एन टू फिक्सेशन जो होता है, ऑब्लिगेट एनारोबिक पूछा है, एनारोबिक और ऑब्लिगेट मतलब जो बहुत ज्यादा कंपलसरी हो, जिसके सर्वाइवल के लिए ऑब्लिगेटरी हो, मतलब इसके बिना वो जिंदा नहीं रह सकता, मतलब ऑब्लिगेटरी वो होता है क्लोस्ट्रीडियम। नेक्स्ट अपन बात लेते हैं, ये जो पूछा गया है ना गाइस, ये सब पूछा गया है, अ, जैसे जो सॉइल ऑर्गेनिक मैटर और बायोकेमिस्ट्री है वहां से, माइक्रोबायोलॉजी से। ये एक जनरल क्वेश्चन है जो आपको जब आप हम डिस्कस करते हैं हमारे कॉन्सेप्ट्स को तो आपको आराम से आ सकता है। Highest flocculation by which of the following element, highest जो फ्लोकुलेशन है, देखो जो हमने डिस्पर्जन बताया उसका उल्टा है flocculation. Flocculated soils are favourable for agriculture. Flocculated मतलब जो सॉइल पार्टिकल्स है वो एक साथ आ गए, ठीक है, तो यहां से क्या होगा, हेल्दी सॉइल हमेशा फ्लोकुलेटेड होती है और वो फ्लोकुलेशन होता है मेनली कैल्शियम की वजह से। यहां आपको कैल्शियम ऑप्शन में दिख जाएगा, that is the correct answer. और देखो फ्लोकुलेटेड सॉइल में क्या-क्या अच्छा होता है, फिजिकल प्रॉपर्टी सारी अच्छी होती है, कौन-कौन सी, जैसे water infiltration, percolation, water air relationships, ये सब प्रॉपर होते हैं फ्लोकुलेटेड सॉइल में और प्रॉपर एरिएशन होता है, दैट इज वाई फ्लोकुलेशन में कैल्शियम हेल्प करता है। यूनिटलेस सेंट्रल टेंडेंसी मेजर, ये स्टैटिस्टिक्स के कुछ 3 से 4 क्वेश्चंस थे, तो यूनिटलेस सेंट्रल टेंडेंसी मेजर होता है कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, सीवी, आपसे पूछा जा सकता है आगे भी सीवी। नेक्स्ट बात करते हैं soil moisture control section for sandy soil. Soil moisture control section होता क्या है? क्या वो 20 से 60 सेंटीमीटर है या 10 टू 30 सेंटीमीटर है, 30 टू 90 सेंटीमीटर? देखो सॉइल मॉइस्चर कंट्रोल सेक्शन कैसे मेजर करते हैं, क्या होता है, बहुत अच्छे से समझाया, लेकिन मैं ब्रीफ करता हूं एक या दो लाइन में बहुत आसानी से कि देखो आपके पास ये सॉइल है, लेट से ये आपके पास 3 टाइप ऑफ सॉइल है, जैसे ऑप्शंस में दे रखा ना, एक है सैंड, एक है सिल्ट और एक है क्ले। अब आप मुझे खुद बताओ, मैं आप इसकी टर्मोलॉजीज में नहीं जाऊंगा, मैं बस एक कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूं। अगर आपने एक यूनिट, लेट से एक इंच, 1 इंच आपने 1 इंच या इसको मैं बोल सकता हूं 2.5 सेंटीमीटर, यहां वाटर लगाया पूरी सोइल को, है ना, यहां पे भी लगाया, यहां पे भी लगाया और यहां पे भी लगाया। अब अगर आप कुछ टाइम पीरियड बाद में देखोगे तो आप क्या ऑब्जर्व करोगे, सबसे ज्यादा इन्फिल्ट्रेशन कौन सी सोइल में हुआ है? क्या वो सैंडी सोइल में होगा, क्या वो सिल्ट सोइल में होगा, क्या वो क्ले सोइल में होगा? आपको सिंपल सी बात पता है कि सर सैंडी सोइल में सबसे ज्यादा इन्फिल्ट्रेशन होगा। क्यों? क्योंकि वहां मैक्रोपोर्स ज्यादा है। तो सॉइल मॉइस्चर कंट्रोल सेक्शन यही बताता है कि उस सबसे ज्यादा परकोलेशन या परकोलेशन सबसे ज्यादा किस में हो सकता है, तो सैंडी सोइल में सबसे ज्यादा होता है, जिसकी वैल्यू होती है 30 टू 90 सेंटीमीटर। सिल्टी सोइल में होता है, अ, जो आपके ऑप्शंस हैं वहां कौन कौन से ऑप्शंस हैं, ट्वेंटी टू सिक्सटी, ठीक है। सिल्टी सॉइल में होता है ट्वेंटी से सिक्सटी और यह होता है क्ले में होता है टेन से थर्टी सेंटीमीटर। ये आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और that is why sand, silt और क्ले ये सॉइल मॉइस्चर कंट्रोल सेक्शन में क्या से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर बात करते हैं whiptail of cauliflower nutrient deficiency से बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है, एमओ डेफिशिएंसी इसका राइट आंसर है। फिर अपन बात करते हैं which nutrient is directly has direct effect on nitrogen fixation, इसका भी मोलिब्डेनम आंसर है। क्यों? क्योंकि वो न्यूट्रिएंट डायनेमिक्स में आता है, अपन डिटेल में समझ चुके हैं इस चीज को। फिर बात करते हैं a value was given by. देखो जब अपन soil साइंस में फर्टिलिटी पढ़ते हैं तो कुछ वैल्यूज दी गई है। कुछ एक रसल नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने ई वैल्यू दी थी, लार्सन ने एल वैल्यू दी थी और ए वैल्यू भी दी थी फ्राइड एंड डीन ने। ये जो ए वैल्यू क्या होती है, ई वैल्यू क्या होती है, एल वैल्यू क्या होती है, इसका एक डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा। उसके बाद बात करते हैं recharging of ground water through which zone. देखो जब अपन सॉइल फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि उसके तीन जोन्स होते हैं, ठीक है। सबसे पहला जोन होता है ये वाला, जिसमें ये रूट जोन है, ठीक है, ये रूट जोन है। फिर एक दूसरा जोन आता है जिसको अपन बोलते हैं वादोस जोन, ठीक है, ये वादोस जोन है, अलग अलग मैं लिख देता हूं। और ये होता है कैपिलरी फ्रिंज जोन। ये कौन सा जोन है? ये सर क्या बात कर रहे हो, कौन से, मैं तो इस दुनिया में कहीं नहीं रहता कि आपने ये जोन बता दिया मेरे को। देखो, और ये है आपका ग्राउंड वाटर, ठीक है, ये आपकी जहां आप अभी बैठे हो ये सॉइल सरफेस है, ठीक है, जिसको अपन सॉइल सरफेस बोल रहे हैं। इस सॉइल सरफेस में जहां तक रूट जा पा रही है that is known as root zone, फिर वादोस जोन, फिर आपका कैपिलरी फ्रिंज जोन। अब अपन इसको डिटेल में समझते हैं सर क्या चीज है ये। ये है आपका क्या, root zone, vadose zone, capillary fringe zone. ये एक नियर सेचुरेटेड जोन होता है जो ऑलमोस्ट सेचुरेटेड होता है वाटर से, ये अनसेचुरेटेड जोन होता है। अब आपसे पूछ रहा है कि ये जो ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो रहा है ना, ये कौन से जोन की वजह से हो रहा है। अब आप खुद बता दोगे सर कि पानी तो इधर से आया और ये अनसेचुरेटेड की तरफ से गया यहां से, फिर इस ये तो सेचुरेटेड था ही, यहां से ये रिचार्ज हो गया, तो आपको पता है ये वादोस जोन से हो रहा है ना, इस जोन के थ्रू पानी जा रहा है, रिचार्ज हो रहा है ग्राउंड वाटर, तो आपका यहां आंसर क्या हो जाएगा, यहां आपका आंसर हो जाएगा वादोस जोन। क्लियर। फिर बात करते हैं difference between mean weight diameter of dry sieving and that of wet sieving is known as.
ये आपका होता है change in mean weight diameter, जो आपका mean weight diameter of dry sieving minus wet sieving का जो डिफरेंस है वो change in mean weight diameter होता है। ये आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज में देखने को मिलेगा। जब आप इवेल्युएशन ऑफ सॉइल स्ट्रक्चर करते हो तो उसमें ड्राई सीविंग आता है, वेट सीविंग आता है, उसका मीन आता है, उसका ज्योमेट्रिक मीन आता है। यहां से आपको बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तीन क्वेश्चन यहां से इवेल्युएशन ऑफ सॉइल स्ट्रक्चर से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे ASRB_NET में। ये पहला क्वेश्चन है, आगे भी क्वेश्चन आएंगे। Illite is non expanding due to H bonding, O bonding या के बॉन्डिंग। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। Average particle density of soil क्या होती है, इसका आंसर भी मैं नहीं बताऊंगा, बहुत सिंपल आंसर है, आप सारे कमेंट सेक्शन में लिखिए। वेरी गुड, मैं देख पा रहा हूं कि, अ, काफी सारे स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से आंसर कर रहे हैं और रेगुलरली आंसर कर रहे हैं। आप अपना इवेल्युएशन करते रहिए साथ साथ में। वेरी गुड। फिर बात करते हैं अपन root growth cease below ODR limit of what is ODR limit? ODR limit is oxygen diffusion rate. जब आप सॉइल में एरेशन की बात करते हो तो ओडीआर की बात करते हो। जब आप सॉइल में जब रूट एक्टिविटी को देखते हो कि रूट एक्टिविटी के लिए कितनी ऑक्सीजन डिफ्यूजन जरूरी है, तो वो होती है आपकी 20 से नीचे अगर होगी तो वो आपकी ओडीआर लिमिट क्रिटिकल है, और ये यहां से अगर नीचे होगी तो रूट ग्रोथ सीज हो जाएगी। सीज मतलब रुक जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं excess of nitrate causes which disease. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जाता है। और देखो यहां से बहुत सिंपल सी एक टर्मिनोलॉजी है जो आपको कंफ्यूज करती है और हो सकता है आगे वाले एग्जाम में कंफ्यूज करें, मैं वो कंफ्यूजन दूर करता हूं। ये आपको पता है कि ये जो आपसे क्वेश्चन क्या-क्या लेवल पे पूछे जाते हैं ना, ये आपको पता है कि नाइट्रेट होगा तो सर मीथेन हेमोग्लोबिनिया होगा, ये आप हमें पता है, ठीक है, ये आप नहीं भी बताते तो भी पता है। और मीनामाटा है तो वो एम फोर मरकरी से होगा। इटाई इटाई है तो सर हमें पता है कि कैडमियम से होगा। ये कुछ ऐसी डिजीजेस हैं जो बार-बार पूछी जाती है बिकॉज ये वर्ल्ड स्केल पे काफी ज्यादा न्यूज में रही थी और काफी ज्यादा लोगों को ये हैम्पर करती है, दैट इज वाई इनको बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इन तीनों से इस बार भी दो क्वेश्चन आए थे, कैडमियम से भी आया था और ये आपका नाइट्रेट से भी आया था। हो सकता है कि आपसे ये पूछ लिया जाए कि नाइट्रेट में कितनी क्वांटिटी होगी तो हमें ये, अ, डिजीज होने का खतरा है। एक इसका दूसरा नाम भी पूछा जाता है, इसका दूसरा नाम होता है ब्लू बेबी सिंड्रोम। अब बेबी सिंड्रोम मतलब ये उनको होता है जो लेस देन सिक्स मंथ्स के होते हैं, मतलब इन्फेंट्स।
ये भी पूछा जा सकता है। अब ये पूछा जाता है सर कितनी कंसंट्रेशन होगी तो ये डिजीज हो सकती है। तो देखो बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ये बोलते हैं सर टेन एम, टेन पीपीएम होगी तो डिजीज हो जाएगी। देखो टेन पीपीएम कब? जब वो सोइल में होगी। लेकिन अगर वो पूछे आपसे कि ड्रिंकिंग वाटर में NO3 की क्या लिमिट है according to food and agriculture organisation, तो आप बोलोगे सर टेन तो है लेकिन पीपीएम नहीं है, पीपीबी है। ये बहुत माइन्यूट डिफरेंस है लेकिन आपको याद रखना है, ठीक है। ऑल राइट, वेरी गुड। फिर अपन बात करते हैं excess of cadmium causes which disease. Cadmium जैसे मैंने बताया, कैडमियम कौन सी डिजीज कॉज करती है? Itai itai. फिर अपन मूव करते हैं इन लेटराइजेशन लीचिंग ऑफ, लेटराइजेशन में किसकी लीचिंग होती है? क्या वो एल्यूमिनियम की होती है? नहीं सर, वो तो पोर्जोलाइजेशन में होती है। आयरन, वो भी सर पोर्जोलाइजेशन में होती है। सिलिका, यस, because silica की solubility increases with increase in pH और laterization is what basic parent material में होता है और हायर पीएच पे होता है। और इससे कौन सी सॉइल बनती है लेटराइजेशन से? लेटराइट सॉइल बनती है सर। वेरी गुड। फिर बात करते हैं dominant clay mineral and red soil. Red soil में डोमिनेंट क्ले मिनरल कौन सा होता है? क्या वो केओलिनाइट है, क्या वो इलाइट है, क्या वो मोंटमोनाइट है, क्या वो वर्मिकुलाइट है? कमेंट सेक्शन में आंसर लिखो और जल्दी से जल्दी इसको सॉल्व करते हैं अपन। In Darcy law H upon L is, H upon L is hydraulic gradient. इसमें कुछ खास एक्सप्लेन। फिर बात करते हैं which method of soil water movement is based on dielectric constant of water. देखो जब सॉइल वाटर को अपन एस्टिमेट करते हैं सॉइल, uh, वाटर के चैप्टर में, तो वहां बहुत सारे मेथड्स हैं। डायरेक्ट मेथड, ग्रेविमेट्रिक मेथड एक ही मेथड है। इनडायरेक्ट मेथड्स में आते हैं बहुत सारे मेथड, जिसमें से टीडीआर, ये न्यूट्रॉन मॉइस्चर मीटर और भी, अ, मेथड्स आते हैं, जैसे कि माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग वगैरह। लेकिन यहाँ पूछा गया है डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के मेथड पे कौन सा होता है, तो टीडीआर होता है। अब वो कैसे एस्टिमेट करता है? लेट से ड्राई सॉइल है तो उसकी जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है उसकी वैल्यू होती है थ्री से सिक्स, और अगर वेट सॉइल है या मॉइस्ट सॉइल है तो उसकी डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होती है ट्वेंटी टू थर्टी, ठीक है। फिर बात करते हैं rapid increase in yield with added nutrients can result in a decrease of nutrient concentration. ये बोल रहा है कि अगर जैसे ही न्यूट्रिएंट ऐड किए और एकदम से यील्ड में आपको एकदम से यील्ड में इंक्रीज हुआ तो वो कौन सा इफेक्ट है? वो इफेक्ट होता है स्टीनबर्ग इफेक्ट, ठीक है। फिर बात करते हैं व्हिपटेल ऑफ कॉलीफ्लावर किसकी वजह से होता है? आपको आंसर पता है इसका, मोलिब्डेनम, ठीक है। फिर बात करते हैं activity of nitrate reductase enzyme is mainly influenced by, Activity of nitrate reductase enzyme, तो आपको इसका भी आंसर पता है, मिनरल न्यूट्रिशन में आपने पढ़ा है, ठीक है। फिर बात करते हैं predominant process in soil aeration is, soil aeration का प्रीडोमिनेंट प्रोसेस कौन सा होता है? सॉइल एरिएशन कौन से प्रोसेस से सबसे ज्यादा होती है? क्या वो मास फ्लो से होती है, क्या वो डिफ्यूजन से होती है, क्या वो एयर परमेबिलिटी होती है, या वो एरिएशन है? तो आपको पता है डिफ्यूजन इज डोमिनेंट प्रोसेस, इसको ninety percent, ninety percent of the soil aeration is due to diffusion. फिर बात करते हैं water between field capacity and permanent wilting point is available water, अपन ने ये चीज डिस्कस कर ली है। फिर बात करते हैं anion exclusion is minimum in which clay. देखो जो हमने नेगेटिव एड्सॉर्प्शन पढ़ा है ना, नेगेटिव एड्सॉर्प्शन, अभी अपन ने नेगेटिव एड्सॉर्प्शन का कॉन्सेप्ट देखा था, नेगेटिव एड्सॉर्प्शन का जो कॉन्सेप्ट देखा था क्ले पार्टिकल से कितना ज्यादा होता है। अनायन एक्सक्लूजन क्या होता है कि एक्सक्लूड करना, एक्सक्लूजन मतलब कोई चीज को एक्सक्लूड करना, अनायन को एक्सक्लूड करना, मतलब अनायन कब ज्यादा एक्सक्लूड होंगे? जब इसका पार्टिकल नेगेटिव चार्ज सरफेस होगा, हाँ या ना? अगर मैक्सिमम आता तो उसका आंसर होता वर्मिकुलाइट, क्योंकि वो ज्यादा एक्सक्लूड करता, क्योंकि उसका सरफेस चार्ज ज्यादा है। यहां पूछा है मिनिमम तो वो होता है kaolinite, because surface charge positive है और अनायन एक्सक्लूजन मिनिमम मतलब एक्सक्लूजन होगा ही नहीं, that means वो पास आएगा, और वो किसमें होगा? जब ऑपोजिट चार्जेस होंगे, और केओलिनाइट का नेट पॉजिटिव चार्ज होता है, that is why ये इसका आंसर केओलिनाइट है। फिर बात करते हैं रेडियस रेशियो अगर 0.414 या 0.732 के बीच में होगा तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा? मैंने भी रेडियस रेशियो लो भी समझाया है और कोऑर्डिनेशन नंबर भी समझाया है। अब देखो अगर वो आपसे पूछा जाए तो इसका आंसर होगा ये, अगर आपका कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है तो आपका पॉलीहेड्रॉन का शेप टेट्राहेड्रॉन है और मिनिमम रेडियस रेशियो इतना होता है। ये पूछा गया है यहां से 0.414 से 732 होगा तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर 6, इसके बाद में 8, और 8 में ये होना चाहिए, ये 0.732 से 1 और 1 से ऊपर होगा तो आपका 12 और डोडेकाहेड्रॉन। ये टेबल आपको I triple S से मिल जाएगी, I triple S से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इस बार भी पूछा गया था। फिर बात करते हैं susceptibility of soil to erosion is, अगर यहां ससेप्टिबिलिटी पूछा है तो देखो सॉइल इरोडेबिलिटी इसका करेक्ट आंसर है। अगर पूछता कि capacity of rain to erode soil तो वो होता रेनफॉल इरोसिविटी।
ठीक है, रेनफॉल इरोसिविटी, सॉइल इरोसिविटी नहीं, रेनफॉल की कितनी कैपेसिटी है कि वो सॉइल सरफेस को इरोड कर दे, that is known as erosivity. और इरोडिबिलिटी बताता है कि कितनी ससेप्टिबिलिटी है उस पर्टिकुलर सॉइल की इरोड होने के लिए। फिर बात करते हैं ह्यू रेफर्स टू, जब अपन सॉइल कलर पढ़ते हैं ह्यू वैल्यू क्रोमा, तो आपको इन टर्मिनोलॉजीज ये आपको फेस करनी पड़ेगी। ह्यू क्या होता है? डोमिनेंट स्पेक्ट्रल कलर, ये आप dominant spectral colour third option है जिसको अपन वेवलेंथ भी बोलते हैं। फिर आता है वैल्यू, फिर आता है क्रोमा। वैल्यू होता है लाइटनेस एंड डार्कनेस और क्रोमा होती है प्यूरिटी, ठीक है, ऑल राइट। फिर बात करते हैं अपन conduction of heat in soil. अब देखो, आप जब हीट ट्रांसफर इन सॉइल पढ़ते हो तो तीन मैकेनिज्म होते हैं मेजरली हीट कंडक्शन के या हीट ट्रांसफर के, conduction, convection and radiation. Conduction solid materials में होता है जिसमें आपका जो सॉइल पार्टिकल्स है, अब बताओ अगर सॉइल को अपन हीट करेंगे तो क्या सॉइल का पार्टिकल मूव करेगा एक जगह से दूसरी जगह? नहीं करेगा ना, वो सॉइल पार्टिकल वहीं रहेगा और वो क्या करेगा, हीट ट्रांसफर करेगा। कैसे, कैसे करेगा? वो मूव तो नहीं करेगा, विदाउट कॉन्टेक्ट करेगा। और यहाँ यही चीज पूछी गई है, conduction of heat in soil is through, क्या थ्रू कॉन्टेक्ट होता है? हाँ कॉन्टेक्ट होता है। विदाउट कॉन्टेक्ट नहीं, कॉन्टेक्ट तो होता है, लेकिन अगर आपको ये कन्वेक्शन पूछा जाता है, लेट से ये सॉइल की बात नहीं करता, वो वाटर की बात करता, तो वाटर में अगर आपसे पूछा जाता तो नेट मूवमेंट होता है उसका, ठीक है। और आप अगर, अ, रेडिएशन का पूछा जाता तो एक वो थ्रू मीडियम होता है, ठीक है। फिर बात करते हैं अजोटोबैक्टर वाज डिस्कवर्ड बाय, किसने अजोटोबैक्टर को किसने डिस्कवर किया? फिर से माइक्रोबायोलॉजी का क्वेश्चन है, तो आपको आंसर टेक करना था कि अजोटोबैक्टर को मार्टिनस बेजर्निक ने डिस्कवर किया था, जो एक फ्रेंच, अ, केमिस्ट थे। फ्रेंडलिच इक्वेशंस, लैंगम्यूर इक्वेशंस, ये जो एड्सॉर्प्शन, अ, इक्वेशंस हैं, फ्रेंडलिच, ये लैंगम्यूर और आपकी बीईटी, इन इक्वेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार। कुछ एसआरएफ में उनकी लिमिटेशंस पूछी जाती है और ASRB_NET में उनसे फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इस बार पूछा कि जो फ्रेंडलिच इक्वेशन है ये वाली, इसमें बताओ एन की वैल्यू क्या है, क्या वो मोर देन वन है, क्या वो प्लस वन है, क्या वो लेस देन वन है या इक्वल्स टू वन है? तो आपको पता है कि इसकी वैल्यू लेस देन वन है। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। फिर बात करते हैं which central tendency does not depends upon extreme value, mean, median और मोड। मोड क्या होता है? जो फ-, सबसे ज्यादा नंबर में कोई वैल्यू आ रही है तो वो एक्सट्रीम वैल्यू पे डिपेंड कभी नहीं करती, वो तो number of times it is repeated, that is known as mode. तो इट्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मोड।
फिर बात करते हैं in ECEC additional effect of which element is taken. देखो जब आप केटाइन एक्सचेंज कैपेसिटी पढ़ते हो तो cation exchange capacity is what, exchangeable bases कितने हैं एक पर्टिकुलर सोइल में, ठीक है। लेकिन जब आप ईसीईसी पढ़ते हो, ईसीईसी क्या है, इफेक्टिव सीईसी। इफेक्टिव सीईसी का मतलब जब आप एक्सचेंजेबल बेसिस के साथ साथ एल्यूमिनियम को भी एक्स्ट्रा काउंट करते हो तो उसको हम बोलेंगे ईसीईसी। तो यहां आपसे ऑप्शन पूछा गया है कि ईसीईसी में कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो आपको एडिशनली लेना होता है, तो वो होता है aluminium. Next, Langmuir adsorption theory based on which order of reaction? क्या वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है? फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन मतलब जो सिर्फ एक चीज से डिपेंडेंट होती है। Second order reaction, third order reaction, इसका आंसर होगा first order reaction. Next move करते हैं, colour of gram negative bacteria after staining. देखो gram positive bacteria, gram negative bacteria, उनको एक स्टेनिंग पर्पज से अपन, अ, देखते हैं कि कौन सा है, ग्राम नेगेटिव है, ग्राम पॉजिटिव है, किसने दिया था, ग्राम ने दिया था। लेकिन यहां पूछा गया है कि ग्राम नेगेटिव का कलर क्या होगा आफ्टर स्टेनिंग, तो वो होता है पिंक रेड। उसके बाद में which micro organism is tolerant to drought, वो होता है डीनाइट्रीफायर। फिर क्वेश्चन पूछा गया है which design is use for high accuracy, तो वो होती है सीआरडी। बहुत सिंपल टेक्निक है, हाई एक्यूरेसी के लिए हमेशा सीआरडी यूज की जाती है। हाईएस्ट सिलिका सेस्क्यूऑक्साइड रेशियो कौन सी सोइल में होता है? अब लोएस्ट पूछता तो आपको पता ही जो सबसे ज्यादा वेदर्ड सोइल है ऑक्सीसोल में लेस देन 2 होता है। अब देखो जो सोइल बिल्कुल वेदर हुई नहीं है तो उसमें हाईएस्ट रेशियो होता है और वो होगा एंटीसोल, इसका करेक्ट आंसर, जो मैं कॉन्सेप्ट सबसे पहला क्वेश्चन समझा चुका हूं। फिर बात करते हैं splash particle in splash erosion is, uh, rises to. देखो स्प्लैश इरोजन क्या होता है कि ये सोइल सरफेस है, इस सोइल सरफेस पे क्या है कि अगर वाटर मॉलिक्यूल आया और इस सोइल पार्टिकल को वो उड़ा के लेके गया, अब उसमें डिपेंड करता है कि वो हाइट क्या होगी उसकी और इसकी जो कैपेसिटी, जितना ज्यादा बड़ा पार्टिकल होगा या जितना ज्यादा काइनेटिक एनर्जी से वो पार्टिकल आएगा उतनी ज्यादा उसकी कैपेसिटी होगी उसको डिस्टर्ब करने की। और डिस्टर्ब कितना करेगा, अगर उसकी ये डिस्टेंस पूछी जाए, डिस्टेंस होती है 1.5 मीटर, लेकिन यहां पूछा गया है क्या, राइज, राइज मतलब हाइट पूछी गई है, तो हाइट होती है 0.7 मीटर, तो यहां आपका आंसर है 0.7 मीटर। न्यू हाइट, न्यू वाले हाइट रिप्लेस में इरोजन में दिया गया है। Bonding in fulvic acid is, कौन सा बॉन्ड होता है बॉन्डिंग इन फल्विक एसिड में, एच एच बॉन्ड, ठीक है। फिर बात करते हैं E four E six ratio of humic acid is less, क्यों होता है? देखो ई फोर क्या होता है, E four shows aliphatic group, E six aromatic group.
अब अगर रेशियो कम होगा that means ये वैल्यू ज्यादा होगी, यस और नो, तो आपको और ये वैल्यू कम होगी। अब रेशियो क्या है, लेस है, that means aromatic group ज्यादा है due to aromatic in nature, aromaticity ज्यादा है, that is why E four E six ratio कम होगा। वापस पढ़ते हैं, ई फोर और E six ratio of aromaticity बताता है, ये एलिफेटिक ग्रुप्स, ये एरोमेटिक ग्रुप्स को बताता है। अब अगर इसकी वैल्यू ज्यादा होगी तो टोटल रेशियो लेस होगा, जैसे कि ह्यूमिक एसिड में हो रहा है, और ये रीजन पूछ रहा है कि क्यों होता है, तो आपको यहाँ आंसर मिल गया इसका। Production of ammonia by Haber Bosch process has temperature range, बहुत इजी क्वेश्चन दे दिया इन्होंने, लेकिन ऑप्शंस थोड़े से डाउटफुल दिए थे, 400 से 500 और 400 से 450। एक्चुअल आंसर होता है ऑप्शन डी, 400 से 450। दिया किसने था? पहले हेबर नाम के साइंटिस्ट थे, फिर एक बोश नाम के इंजीनियर थे जिन्होंने इसको मॉडिफाई किया, that is known as Haber Bosch. Degree Celsius की बात अपन कर रहे हैं। Thermal diffusivity depends upon soil moisture पे भी डिपेंड करती है, पेरेंट मटेरियल पे भी डिपेंड करती है, बोथ इज राइट आंसर। फिर बात करते हैं movement of soil water flowing through the saturated soil, तो उसका हमेशा आपको अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए डिफ्यूजिविटी तो volume is equals to K F, इसका राइट आंसर होगा। फिर बात करते हैं when rate of soil loss exceed the rate of soil formation, soil formation की रेट से सॉइल लॉस ज्यादा हो रही है, that is known as accelerated erosion. Pedogenic erosion वो होता है जब सॉइल फॉर्मेशन जितना हो रहा है उतना ही आपका उससे कम सॉइल इरोजन होता है, that is known as pedogenic, जो नेचुरल प्रोसेस है। ये एक नेचुरल प्रोसेस नहीं है, एक आर्टिफिशियल प्रोसेस है, इसका ऑप्शन ए सही है। फिर SSP fertilizers make the pH of soil acidic बना देता है ये जो एसएसपी है, थर्ड इसका राइट आंसर है। अगर यहाँ एसएसपी की जगह डीएपी पूछता तो वो 9 बना देता है, याद रखना वो बेसिक बना देता है। न्यू वाले आई ट्रिपल एस में ये चीज दी हुई है। फिर बात करते हैं minimum population of which soil microfauna in rhizosphere, ये आपको मैं, अ, बता चुका हूं इसका आंसर। अगर राइजोस्फीयर माइक्रोफोना पूछा है फंजाई। और फिर आगे अपन बात करते हैं host specificity of rhizobia in pulse is due to, पहला ऑप्शन नोड्स इन, यही इसका सही आंसर है। अ, पहला ऑप्शन, ये दूसरा, तीसरा, चौथा। होस्ट स्पेसिफिसिटी राइजोबिया में नोड जीन की वजह से होती है। फिर अपन बात करते हैं non symbiotic association of Casuarina is with, आपको सबको पता है कि कैजुरिना का नॉन सिम्बायोटिक एसोसिएशन फ्रैंकिया के साथ होता है। फिर बात करते हैं बोरोन बिहेवियर्स। अब देखो लुईस एसिड और ब्रॉन्स्टेड एसिड, लुईस एसिड क्या था या लुईस मेथड क्या था, इन्होंने बोला कि आपका एसिड, सॉरी इलेक्ट्रॉन कॉन्सेप्ट दिया था इन्होंने कि जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है वो एसिड है और जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है वो बेस है। और ब्रॉन्स्टेड लोरी ने दिया था प्रोटॉन कॉन्सेप्ट, ठीक है। यहां पूछा गया है बोरोन, बोरोन हमेशा एसिड एक्सेप्ट करता है तो वो लुईस एसिड के जैसे बिहेव करता है। That is why boron behave as Lewis acid. Ligand exchange causes बहुत अच्छे से मैंने अपने लेक्चर्स में समझा रखा है कि ligand causes increases in CEC, ठीक है, because ligand exchange से क्या हो रहा है, ये क्ले पार्टिकल है, ये नेगेटिवली चार्ज्ड है और नेगेटिवली चार्ज सरफेस क्या करेगा कि दूसरे लाइगेंड एक्सचेंज मतलब कोई मेटल केटाइन यहाँ आके, लेट से आयरन है, आयरन के ऊपर वापस अनायन आके अटैच हो सकता है बिकॉज ये पॉजिटिवली चार्ज है, और जैसे कोई अनायन आके अटैच हुआ तो नेगेटिव चार्ज बढ़ा, और नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो केटाइन इस पे आके एब्जॉर्ब हो सकते हैं, that is why cation exchange capacity increase हो जाती है। फिर बात करते हैं for pot culture which design is used, CRD is used for pot culture experiments. अब देखो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, 50 ग्राम ओवन ड्राई सॉइल है, 25 एम एल ऑफ वाटर है, तो बताओ कितना परसेंटेज ऑफ वाटर हुआ, 25%, 50%, 75% या 33%। इसका explanation, percent of water absorption is equals to moisture content upon weight of soil. Moisture content कितना है 25, वेट ऑफ सॉइल कितनी है 50, तो 50% हो गया। फिर बात करते हैं बोरॉन डेफिशिएंसी इन इंडिया। ये आपको माइक्रोन्यूट्रिएंट चैप्टर में जब डेफिशिएंसी, अ, बहुत इन डिटेल आप पढ़ोगे तो यहाँ आई ट्रिपल एस में ही मिल जाएगा। सबसे ज़्यादा बोरॉन की डेफिशिएंसी होती है 33%, ठीक है। ये अलग-अलग न्यूट्रिएंट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी है। फिर बात करते हैं conversion of KG hectare into productivity hectare. ये क्वेश्चन पता है क्या आया था? ये क्वेश्चन आया था कि अगर कोई, अ, ऐसा जो आपका सॉरी केजी पर एकड़ का क्वेश्चन था ये कि लेट से चार हजार, चार हजार एग्जैक्ट वैल्यू थी उसकी, 4000 केजी पर एकड़ का प्रोडक्शन हुआ। अब मुझे बताओ कि हेक्टेयर में ये प्रोडक्शन कितना हुआ। तो आपको पता है एकड़ का स्क्वायर मीटर होता है 4000 स्क्वायर मीटर और हेक्टेयर का होता है 10,000 स्क्वायर मीटर, है ना। तो ये जो एरिया है वो कितने टाइम ज्यादा है, 2.5 टाइम ज्यादा है। तो आप सेम टू सेम यहाँ 10,000, अगर 4000 केजी है तो वहां 10,000 केजी हो जाएगा per hectare. Next question, lead analysis instrument कौन सा यूज होता है? तो वो होता है लेड के लिए एमएस, मास स्पेक्ट्रोमीटर। कुछ लोग डबल एस में कंफ्यूज हैं, बट एमएस होता है इसका answer. Mass spectrometer used in which analysis, अभी मैंने बोला लेड, और भी एलिमेंट्स होते हैं। Relationship between matric section and volumetric water content is explained by soil moisture characteristics curve. Soil water में ये आपको पढ़ने को मिलेगा हिस्टेरिसिस के आगे। Two organisms within a species mutually benefited but not obligatory. देखो अगर पूछा जाए म्यूचुअली बेनिफिटेड तो वो होता है म्यूचुअलिज्म, बट वो ऑब्लिगेटरी होता है। ऑब्लिगेटरी मतलब जो बहुत ज्यादा जरूरी है उनके सर्वाइवल के लिए। लेकिन जो आपका एक ऑप्शन और है यहाँ प्रोटो कोऑपरेशन, ये इसका सही आंसर होगा।
प्रोटो कोऑपरेशन में म्यूचुअलिज्म होता है बट ऑब्लिगेटरी नहीं होता है। और कमेंसलिज्म होता है जब एक बेनिफिट लेता है दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। अमेंसलिज्म होता है जब एक का तो घाटा हो रहा है और दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। और न्यूट्रलिज्म होता है जब दोनों को एक दूसरे से कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर बात करते हैं which type of soil shows pedoturbation. इसका बहुत सिंपल सा आंसर है ब्लैक soil शोज पेडोटर्बेशन, ठीक है। फिर बात करते हैं convenience efficiency of drip irrigation. बच्चे कंफ्यूज हो गए थे कि सर वाटर यूज एफिशिएंसी याद आ गया उनको, एफिशिएंसी से नाम आते बिकॉज उन्होंने हमेशा ड्रिप इरिगेशन की एफिशिएंसी पढ़ी है, तो वाटर यूज एफिशिएंसी सर 70% होती होगी, 60% होती होगी, ऐसा करके। लेकिन ये बोल रहा है कन्वीनियंस एफिशिएंसी, आपने यहाँ से पानी दिया, कितना पानी वहां पहुंचा, तो ड्रिप इरिगेशन क्या है, पाइप इरिगेशन है, तो कुछ भी वाटर लॉस नहीं होता है, दैट इज वाई वो 100% कन्वीनियंस एफिशिएंसी होती है ड्रिप इरिगेशन की, ठीक है। बात करते हैं oxidative activity of soil micro organisms by, जैसे ये क्वेश्चन डिस्कस हो चुका है, डीहाइड्रोजिनेज। पीएच का फॉर्मूला डायरेक्ट आया था, ये वाला जो फॉर्मूला न्यू आई ट्रिपल से उठा के डाला गया है, ये डायरेक्टली फॉर्मूला आया था, पीएच और ईएच का रिलेशनशिप। लीस्ट डिग्रेडेबल और मोस्ट रेजिस्टेंट पेस्टिसाइड कौन सा होता है, यहां आपको आंसर दिया हुआ है ऑर्गेनोक्लोरीन, बिकॉज इसमें ऑक्सीजन और क्लोरीन का बॉन्ड होता है और सबसे ज्यादा परसिस्टेंट होता है, ऑक्सीजन और क्लोरीन का बॉन्ड होता है। और देखो इसके साथ साथ है ना इसकी सोल्यूबिलिटी भी बहुत लेस होती है, दैट इज वाई वो डिग्रेड आसानी से हो ही नहीं सकता। ऑर्गेनोक्लोरीन इज राइट आंसर। फिर बात करते हैं डिस्पर्जन रेशियो में डी की वैल्यू क्या होती है, मोर देन 0.25 होती है या 0.025 होती है या लेस देन 0.25 होती है। जैसे मैंने बोला था इवैल्यूएशन ऑफ सॉइल स्ट्रक्चर से एक और क्वेश्चन आया हुआ था, 0. ये इसका सही आंसर है। फिर बात करते हैं सबमर्ज सॉइल में रेडॉक्स पोटेंशियल आयरन का कितना होता है, स-, अ, जो सबमर्ज पोटेंशियल है वहां से एसआरएफ और नेट में हर बार क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इसका सही आंसर जो है, अ, 0.15 से 0.18 माइनस में होता है, ठीक है। ये किसका है, सबसे ऊपर वाला किसका है, ऑक्सीजन, ये होता है नाइट्रोजन और मैंगनीज का, दोनों का बराबर है, ये आयरन का, ठीक है, ये सब। फिर बात करते हैं formula of lime potential. Lime potential का फॉर्मूला पूछा था, लाइम पोटेंशियल का फॉर्मूला था pH minus half P C A, ये कांस्टेंट होता है, ये आपको, अ, क्यू एस टेन में या न्यू वाले आई ट्रिपल में भी मिल जाएगा। C O H adsorbed in which wavelength, तो इसका सही आंसर था 1430 वेवलेंथ पे ये सबसे ज़्यादा एड्सॉर्ब्ड होता है। फिर बात करते हैं reduction in nitrogen in symbiotic association in कहाँ होता है, तो बैक्टीरियोइड्स में होता है। अब देखो कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी थे जो जिनके ऑप्शंस यहाँ थे नहीं हमारे पास, बिकॉज ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, तो उनको हमने एक साथ लिस्ट किया है। इफेक्टिव सीसी जैसे मैंने बता दिया, unitless measure of dispersion CV, place of denitrification अभी जैसे मैंने बताया bacteroids, sequence of pedogenic process, T test is used for जो नल हाइपोथेसिस के लिए यूज होता है, यूट्रोफिकेशन कौन से मिनरल से होता है, तो आपको पता है कि फॉस्फोरस से होता है। फिर adverse effect of H two S on rice countered by कौन से से काउंटर किया जाता है, potassium activity ratio when concentration increase 2 times, तो डिक्रीज 2 टाइम इसका सही आंसर होता है। फॉस्फेट पोटेंशियल का फॉर्मूला जैसे, अ, ये है, और लाइम पोटेंशियल का फॉर्मूला भी आपसे पूछा गया। लाइम पोटेंशियल का फॉर्मूला आपको पिछली स्लाइड में दिख गया था, और फॉस्फेट पोटेंशियल का फॉर्मूला ये होता है जिसमें H two P O four last में आता है। अब इसके साथ हमारा जो ASRB_NET का पेपर डिस्कशन था ये कंप्लीट होता है। अराउंड आपको 130 के क्वेश्चंस आसपास मिल गए हैं और इससे रिलेटेड जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप हमसे पूछ सकते हो। और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी आपके पास क्यूरीज हो या कोर्स से रिलेटेड आपके पास कोई क्यूरीज हो तो आप हमारे जो दिए गए नंबर हैं उन पे आप बात कर सकते हैं और अपना कोर्स को आप आज ही, अ, बाय कर सकते हैं, बिकॉज जितना आप टाइम लगाओगे एग्ज़ाम उतना नज़दीक आ रहा है और आपकी प्रिपरेशन में उतना ज़्यादा डिले होता जाएगा। तो आई होप कि आपका ये जो पेपर एनालिसिस था, जो Explanation था, वो आपको आने वाले एग्ज़ाम में एक क्लियर ब्रीफिंग के साथ एक कॉन्फिडेंस भी देगा कि आपकी, आप, आपने अपने आप को इवेल्युएट किया होगा अभी तक, और इवेल्युएशन से जो भी आपका रिजल्ट आता है उसको और बेटर बनाने के लिए कॉन्सेप्चुअल स्टडी, जैसे जो भी आपके रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, लाइव लेक्चर्स हैं, जो प्रैक्टिस टेस्ट हैं, उनके बेसिस पे आप अपनी तैयारी को और मजबूत बना सकते हैं। Thank you so much, thank you.